दिली आपकारी घुटाने से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याटिका पर आज दिली हाई कोट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अपरेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था मामले की सुनवाई दिली हाई कोट की जस्टिस सुन कांता शर्मा के अदिश्टावाली बेंच ने की इडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केज्रिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं चिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग के अपरात के वो दोशी ही दिख रहे हैं आम आदमी पार्टी ने घुटाले में हुई आई की एक हिसे का उप्योग गोगा के विधानसबद चनावों में किया और ये पैसा चनाव अभियान में खर्च किया गया करनु शार्दा हमाई से तमाई स्वयोगी इस वक्स जुट चुकी है यानि आज आज इस बात क्यों होगी ना सिर्फ केजरिवाल को पूरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णय हाई कोट का क्या आता है करनू कितने बज़े ये फैसला आज सकता है जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस स्वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केजरेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओर राउजर वेनी को उपने दिया था इडी इडी को इडी में फिर्से इडी में करने के लिए उन दोनों को चालेंच किया है उन्हुंए इसके सवेधानिक वैंदा शार्ण किया है और बताया है कैसे जो E.D. ने दो साल पहले की जो F.I.R. थी, उसके बाद आने के बाद कैसे उनको अरेस्ट किया, कैसे ये एक सोची समझी साजट थी, कि ठीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्टी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाए, उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के बाद एक स एक वोधन दो किया है कि जो सारी ट्रांसक्शन हुए है, हावाला की ठू हुई है, और यह सब config self chargesновाब हैं पर उन्होंने यह कहा कि हम conclusion के बहुत नियर हैं, इसलिए उन्होंने कहा कि इस stage पे किसी भी तरह का relief देना चाहे वो remand के लिए, चाहे वो arrest के लिए किसी भी तरह का relief देना बहुत खराब होगा इस case के लिए, क्योंकि हम case को solve करने के बहुत आसपास हैं. उन्होंने तमाम तरह की चीज़ें बताए कि उन्होंने गोवा के leaders को भी summon किया था और उनसे भी statement निकलवाई हैं. कल हमने देखा दुर्गेश पाथन जो कि गोवा elections के convener थे उनसे भी पूश्टाच की गए, तो कहीं न कहीं जो है, चेंश करने में सिरफ और सिरफ इस लिए क्योंकि यह सारी transactions cash में की गई है, इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं, इसकी वज़ा से ही E.D. ने अपने दलीलों में हाइकोप के सामने यही बोला कि इस टाइम पर ऐसा कुछ करते हैं, क्योंकि अर्विन केजरिवाल एक influential person है, एक post hold करते हैं, उनको अगर ऐसा इस टाइ पर कोई release दी आ जाए, तो वो witnesses को influence कर सकते हैं, उन्होंने बहुत सारी चीजे बताई, अर्विन केजरिवाल जी ने भी यह point out किया, कि कैसे जो है शारत चंदरेडी को बेल मिलती है, कैसे वो electoral bonds 55 crore के BJP को देते हैं, तो यह तमाम तरह की चीजे हैं, जो counter and response में आई सामने, पर अगर पहले की बात किये जाए, तो स्वन कांता शर्मा जी के सामने, इससे पहले बनी से सोधिया की भी बेल थी, इससे पहले सतेंदर जैन की भी बेल थी, और संजे सिंग की भी बेल थी, पर उनमें से किसी को भी वहाँ से relief नहीं मिला था, तो बहुत कम चांस लग रहे यह देखना होगा कि सुप्रीम कोट के सामने, वो क्या चालेंज करते ही, क्योंकि अभी यह बताना भी यहां जरूरी है, कि अभी तक अर्विन के जिवालेज ने प्रॉपर बेल आप्लिकेशन नहीं फाइल किये, बेल आप्लिकेशन उनमें फाइल करने के लिए, वो नीच इस अरेस्ट और इस रिमान ओर्डर की सम्विधानिक वैधिता को जो चालेंज करना, जो उन्होंने हाई कोट में किया, क्या हो सुप्रीम कोट में भी करते हैं की नहीं करते हैं, यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए, तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है, जब इसी केस में आपके राज्यसाबा सांसद संजे सिंग सुप्रीम कोर्स से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आये हैं, आम आदमी पार्टी के एक और नेता, इस शराबनीती से सम्बंदित केस में ED की रडार पर इसमें कई के स्थानों पर बेते दिनों छापे मारी भी हो ये गहरी साजी से बारती जनता पाजी है भाजपा की चालबाजियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे खुब मुकाबला भी हमने किया है गिर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेगुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपनाकाम करें लोग समझ चुके हैं एक बात सबस्च्ट है अरविन केजवाल भरष्ट आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग कथित शराब घोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहर आए तो भरष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाचा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको यह जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नश्ब में धक्यलने का काम अर अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ कुछ नहीं है उनसे पैसे भी लिए गये उनको लोक सब़ा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरिवाल जेल में है और जिनको कहा जाता था मनी लांडरिंग के आरोपी और किंग पिन है वो बाहर है तो यह तो सीदा सीदा जो है कानून की दज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग पिल्हाल जमानत पर है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में है मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपाक्ष आम आदमी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरफतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और भेश्टाचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्शपर सवाल खड़े कि अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूँ चुनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं वो एडी इंकम टेक्ट और सीविया है विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेश्टचार के खिलाप अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी प्रस्टाचारीयों के लूट का हिसाब हो रहा है तो इस आपे ये को गए हैं मैं कहता हूँ प्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं प्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता धश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी इसको नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन्स को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहें दरसल विपक्ष टारोब है कि ब्रश्टाचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है चुनों में सबको समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुख्ट करके दवाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोक्रिसी को और स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बोता है एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन आपके खिलाब भी कारवाई थरेंगे गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्र को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है, दूसरे तरफ लोगसभा चनाव के लिए, आम आदमी पार्टी ने अपना नया चनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया, और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से, आपके कैमपेइन वाली तस्वीर सामने आई, जिसमें दि पीर की नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से, आपकेजरिवाल का आगी क्या होगा, कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा, क्या संजे सिंकी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है, इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर टिका है, केजरिवाल की अरजी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है, मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा, मतलब कल का दिन केजरिवाल औ और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है। के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है। बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया। वहीं आज आम आदमी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुवात करते। अर्विंद के जरिवाल जेल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अभियान कैसे चलेगा। दिल्ली का चुनावी अभियान अर्विंद के जरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिनके लिए अर्विंद के जरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद के जरिवाल जी के लिए काम करें। अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया आज तानासा सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहाड में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मदारी है कि हम अरविन्ध केजरिवाल के मानसमान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाये गया है, जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से ये कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए केजरिवाल की गिरफ्तारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस्तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफ्तारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगत्री मुख्य मंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंड बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने A.I.R.S. की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प लिया ऐसे व्यक्ति को जेल में डाल दिया उसका एक एक हिसाब लोगतंतr में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए दिया है जेल का जवाब वोट से दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सूपरा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को ढूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज दिल्ली नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत एड़ी के आक्शन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विंद केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या खलत केजरिवाल ने एड़ी के आक्शन को चुनौती दी है लिहाजा नजरे आदालती फैसले पठी की है शराब नीदी घोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर एडी दिमांड को और समविधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सबको इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी कि स्यम के तत्काल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं इडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी आचिका पर भी फैसला आना है राउज अवे नियो कोट से केजरिवाल की उसी आचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक्त समय की मांग की है केजिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पाटी ने अरविंद केजरिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पाटी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्ती जंता पाटी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केजरिवाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मा दिन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आदी पाटी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भादवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच सावित हो रहा है दिल्ली को शराब घुटाले में कल ईडी ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूचताच हुई होर दल्ब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभारी थे और आरोप है कि दिली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके CDR से भी इसकी पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आमाद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था अब भारतिये पार्टी के लिए काम करते रहेंगे यह लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठीनाई यह आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूंगा शराब घुटाले में पूश्ताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे निताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सिया लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दुर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबके संजय सिंग को पिछले हफते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भार्दुआज दिल्ली आज तक ये गहरी साज ही सेवारती जन्ता पाज़ी है भाजपा की चाल बाज़ियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे को मुकाबला भी हमने किया है गिर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेगुनाही का कोई भी कि चारा नहीं दिख रहा है कानून अपने काम करें केसी दंड़ का इनके ऐल जो अच्छी सिक्छा दे रहे विजली दे रहे पानी दे रहे बस की फ्री याक्त्रा दे रहे भुजूर्गों को तीरत याक्त्रा करा रहे उनका तुरंग हरजी मुगद में घरिपतार करो इस दीपा करो नोटंकी है, ड्रामय बाजी है, लोग समझ चुके हैं एक बात स्पष्ट है, अर्विंद केज़वाल भरष्ट आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कथित शराब भोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बाहर आए, तो घर्ष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शरू हो गए शराब गोटाला हुआ, ये बाद तो संजय सिंग भी स्विकार कर रहे है शराब गोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो आरूपी हैं, वो इस तरह की भाशा बोलते हैं, जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको ये जवाब देना चाहिए, कि दिल्ली के जिवाओं को नशब में धकेलने का काम अर्विंद केजरिवाल और आप लोगों ने मिलके किया है, आपने दिल्ली की लोगों को लूटने का काम किया है कि जो लोग पहले कहते थे कि अर्विंद केजरिवाल की खिलाफ कुछ नहीं है उनसे पैसे भी लिए गए उनको लोग सबा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरिवाल जेल में है और जिनको कहा जाता था मनीव लॉंडरिंग के आरोपी और किंग पिन है वो बाहर है तो ये तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू रहा है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजिंसियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग फिल्हाल जमानत पर है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में है मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपाक्ष आम आदमी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरफतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और भेश्टाचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्शपर सवाल खड़े कि अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूँ चुनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं वो एडी इंकम टेक्टो और सीविया है विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेष्टचार के खलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है तो यह सब एक हो गए हैं मैं कहता हूं ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता भश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी इसको नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन्स को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो, जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं, हम वो पत्ते नहीं हैं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो, अपनी उकात में रहें दरसल विपक्ष का आरोप है कि भष्टचार का मुद्दा जुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया औरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनेतिक तरीके से बिढ़ाय को सांसरों की खरीद फरुख्ट करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ओपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टोरल डेमोक्रिसी को औस्थिर करती रही है गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नORMAL चुनाव नहीं है यह लोग तंत्रों को बचाने का, समधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है ये चुनाव 2-3%, 5% और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाव है प्रश्टाचार के खिलाफ कारवाई हो या राजनीती समय के साथ अभी और ये गती पकड़ेगी साफ है कि अपकी बार रुटता है प्रश्टाचार पर तकराई क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत EDK अक्शन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विंद केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एडी के आक्षन को चुनौती दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पठी की है शराब नीदी घोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर ED रिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुकी है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सबको इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसला न है रावजवेन्यो कोट से केजरिवाल की उस याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक्त समय की मांग की है केजिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पाटी ने अरविंद केजरिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पाटी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भारती जंता पाटी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केजरिवाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आदी पाटी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरभ भादवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली सरकार के मंतरी आतिशी का डर सच सावित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभाव पर शिकनजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूचता चुई होर दल्ब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभारी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ पर चार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके CDR से भी इसकी पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आमाद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था कहीं कोई मनीट्रल स्टाबलिश नहीं कर पा रहा है तो हम तो अब भारतिय इंताप पार्टी से कह रहे हैं कि इधर आसे तमगर हुना राजमा है तो तीर आजमा हमजगर आजमा है आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन एडी की जाँ जारी है पूच्टाज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाईयां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूगा शराब घुटाले में पूच्टाज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे नेताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सियां लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रित तुए या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबके संजय सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भार्दवाज दिल्ली आज तक शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद है केजरिवाल का आगी क्या होगा कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा क्या संजय सिंग की तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर ठिका है केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेटिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लिहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुवात कर दो अरविंद केजरिवाल जेल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अभ्यान कैसे चलेगा दिल्ली का चुनावी अभ्यान अरविंद केजरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिनके लिए अर्विंद केजरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद केजरिवाल जी के लिए काम करें अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया पोस्टर में केजρίवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से ये कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंतरीक गोपाल राय ने समझा है अरविंद केजरिवाल को तुमने जेल में डाला है इस बार दिल्ली के लोग इसका हिसाब लेंगे और 25 मई को दिल्ली से लोग सभा में भी भाजपा की बिदाई करेंगे अब आज के बाद चुनाव ही आंदोलन हम बनाएंगे और इस आंदोलन का समापन 25 मई को होगा केजरिवाल की गिरफतारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गरफतारी का जवाब देंगे दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रष्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सूप्रा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैमपेइन के लिए किसी विशय को ढूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो जनता से कनेक्ट करे अब केजरिवाल की गिरफतारी के बाद उन्होंने अर्विन केजरिवाल को ही सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया आमाजिपार्टी के दफ्तर में आप जैसे आते हैं देखे जगे जगे ये पोस्टर लगाए जा रहे है और जल्दी ही आप दिल्ली नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां आज़ी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर आज तक भूरो कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एडी के आक्षन को चुनौती दी है लहाजा नजरे अदालती फैसले पटी की है शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर E.D. डिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सबको इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुश सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के ततकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसला नहीं राउज अवे नियू कोट से केजरिवाल की उस याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरिये उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक्त समय की मांग की है केजरिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्टी जंता पार्टी कह रही है कि बोया पेड वबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केजरिवाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजे सिंगी रहाई के बाद आम आदी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्चता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरभ भादवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली सरकार के मंतरी आतिशी का डर सच सावित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकनजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब 4 घंटे तक पूचता चुई होर दल्ब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलकि CDR से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आमाद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था अब भारतिय पार्टी के लिए काम करते रहेंगे यह लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाईयां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पूस्ताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पार्टी के दूसरे निताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजंसियां लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पार्टी की अगरिम पंक्ती का नित्रितुए या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबके संजे सिंग को पिछले हफते बेल मिली है तो क्या अब बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आद्मी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुवात करते है जिनके लिए अरविंद केजरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अरविंद केजरिवाल लीके लिए काम करें अरविंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया आज तानासास सरकार ने अरविंद केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अरविंद केजरिवाल के मान सम्मान को और उ प्रविंद केजरिवाल को तुमने जेल में डाला है इस बार दिल्ली के लोग इसका हिसाब लेंगे और पचीस मई को दिल्ली से लोग सभा में भाजपा की विदाई करेंगे अब आज के बाद चुनाव ही आंदोलन हम बनाएंगे और इस आंदोलन का समापन पचीस मई को के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आद्मी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने आयरिस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प या ऐसे विक्ति को जेल में डाल दिया उसका एक-एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से दिल्ली की जंता इनके वोट पर छोट देने वाली है वो इनके ब्रिष्ठाचार का जवाब वोट पर छोट देगे देगी और आम आदनी पार्टी को दिल्ली से सुपरा साफ करेगी अब केजरिवाल की गिरफतारी के बाद उन्होंने अर्विन केजरिवाल को ही सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया आमादी पाटी के दफ्तर में आप जैसे आते हैं देखिए जगे जगे ये पोस्टर लगाए जा रहे हैं और जल्दी ही आप दिल्ली ही नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां आमादी पाटी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत अर्विंद केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एडी के आक्शन को चुनावते दी है लहाजा नजरे अदालती फैसले पर ठीकी है शराबनीती खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर एडी दिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुकी है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के वकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई जरुवत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसलान है राउज एवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अत्रिक समय की मांग की केजिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पाँच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केजिवाल की गिरफतारी को लोग सभाचुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं फार्ती जनता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार हुए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आद्मी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूचताच हुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए नकेवल बयान बलके CDR से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आमाद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था कई कोई मनीट्रल स्टाबलिश नहीं कर पा रहे है तो हम तो अब भारतिय इंतर पार्टी से कह रहे हैं कि इधर आसे तमगर अंदर आजमा है तो तीर आजमा हम जिगर आजमा है आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन एडी की जाच जारी है पुष्टाज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई या आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुष्टाज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे निताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजंसिया लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूच्चाज की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भाठवाज दिल्ली आज तक नश्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोर्ट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अप्रेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था पामले की सुनवाई दिलिया हाई कोर्ट की जस्टिस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी ल बात क्यों होगी ना सर्फ केजरिवाल को पूरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णय हाई कोट का क्या आताय करनो कितने बजे यह फैसला आ सकता है जी अर्पिता यह फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस स्वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी ब दोनों को चालेंज किया है उन्हों ने इसके सविधानिक वैदता को चालेंज किया है और यह बताया है कि कैसे जो है इडी ने दो साल पहले की जो फाई आर थी उसके बाव बाद आने के बाद कैसे उनको अरेस्ट किया कैसे यह एक सोची समझी साजित थी कि ठीक जनरल इले कि कोई मनी ट्रेल नहीं साबित कर पाया इडी उसके आला इसी के ऑपोजिट में इंसोस्में डिरेक्टर का हाई कोड के सामने यह कहना था कि जो सारी ट्रांजेक्शन हुए यह हवाला के थू हुई है और यह सब कैस्ट ट्रांजेक्शन से जिसको ढूंडने में हमें बहुत स के लिए किसी भी तरह कर देना बहुत मुश्किल बहुत खराब होगा इस के लिए क्योंकि हम केस को सॉल्फ करने के बहुत आसपास है उन्होंने तमाम तरह की चीजे बताई कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेटमेंट निकलवाई है कल ह कहीं न कहीं जो है इस्टाइबलिष चेइन इस्टाइबलिष करने में सिरफ और सिरफ इस लिए आ रहे है क्योंकि यह सारी ट्रांजिक्शन स्कैश में की गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही इडी ने अपने अपने दलीलों में हाइक के सामने ही बोला कि इस टाइम पर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन केजरिवाल एक इंफुएंशल परसन है एक पोस्ट होल्ड करते हैं उनको अगर ऐसा इस टाइम पर कोई रिलीस दी आ जाए तो वह विटनिस इसको इंफुएंस कर सकते हैं उन्होंने बहुत सारी चीजे बता कि आप अगर नअगर ब錢 की चाहिए तो स्वान का ञामाजी के सामने इस से पहले इस सोध्या की भी बेल ही इस से पहले सथेंद्र जैन की भी बेल ती और helpंसे किसी को भी वहां को नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रहे हैं कि हाइग से शायद केंगी को कुए कईस मिले इस टाइम पर पर हाँ अब उनके पास अगर आज कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो उनके पास आगे का रस्ता जो होगा वो सुप्रीम कोट का के सामने जाने का होगा यह देखना होगा कि वो क्या चालेंज करते हैं कि अभी यह बताना भी यह जरूरी है कि अभी तक कोट आएंगे उसके बाद सुप्रीम कोट आएंगे तो यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर है अभिशेक मानुसेंग भी वह उनको यह एडवाइस देते हैं कि वह सुप्रीम कोट आएं और इस अरेस्ट और इस रिमांड ओर्डर की सविधानिक वैधिता को जो ज आप नजब बनाए रखे आगे आपसे अपडेट लेंगे महीं दूखी दूसरी तरफ दिली शराब नीती गोटाले केस में न सिर्फ मोख्य मंत्री बलके आम आदमी पार्टी के वरिश नेता और डेप्टिस यह मनीश सौधिया और स्वास मंत्री रह सतेंद जैन जेल में ह आपके राज्यसाबा सांसद संजे सिंग सुप्रीम कोर्स से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आए हैं आम आदमी पार्टी के एक और नेता इस शराब नीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई केस थानों पर बेते दिनों चापे मारी भी होई एक गहरी साजी से बार्टी जन्ता पाज़ी पाज़पा की चाल बाज़ियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है गिर गये हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम परेंगा आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कफित शराब घोटाले की आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाला हुआ ये बाद तो संजय सिंग भी स्विकार कर रहे हैं शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस घोटाले में जो अरूपी हैं वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको ये जवाब देना चाहिए कि दिली के जिवाओं को नश्र में धर्केलने का काम अरविन केज़िवाल और और आप लोगे दिली की लोगों को लूटने का काम का बोतभी हैं और आज अरविन केज़िवाल जियल में है और 정도로 के आरोपी और किंग PingPin h तो यह तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वह जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई की खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग फिलहाल जमानत पर है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में है मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भष्टाचार के खलाफ चाँच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपाक्ष आम आदमी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरफतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ कि आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो पीर साथी पाइटी है वो इजी इंसक्म टेक्श और सीविया है जिससाब चेह देश में भाई को भाई से लडाया जा रहा है नफरत की राजिती की जारी है उसलिए हम सब नेता आपकी लडाई के लिए हम सब लोग आए है और आपकी लडाई लर रहे है विपक्ष की एक जुटता को भी बीजेपी ने ब्रस्टाचार के खिलाप अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है ते सब एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता ब्रस्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टीज को नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन को कैप्चर करके फाइनेंशली मनोपली बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो, जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो, जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो, कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे, हम वो पत्ते नहीं हैं, ह हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहें दरसल विपक्ष कारोप है कि ब्रष्टचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है चुनों में सब को समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया औरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुक्त करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोकरिसी को और खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटेब होता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन आपके खिराबी कारवाई जुद्धा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्द्य की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्रों को बचाने का समधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के बी आई हो या राजनीती समय के साथ अभी और ये गजी पकड़ेगी साफ है कि अपकी बार भीटा है फश्ट चार पर तकरा तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोगसभा चनाव के लिए आम आदमी पार्टी ने अपना नया चनावी कैमपेइन लॉ आपके केमपेण वाली तस्WiR साम्याई जिसमें दिल्ली के मुखे मंतरी केजरिवाल को सलाको के पीछे दिकाए गया है इस तस्वीर के नी ची लिखा है जेल का जबाब वोट से शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद है केजरिवाल का आगी क्या होगा, कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा क्या संजय सिंकी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर ठिका है केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेटिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुआत कर अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुकने नहीं दिया आज ताना सास सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अर्विंद केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए केजरिवाल की गिरफ्तारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को भुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफ्तारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने आई आरस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प आए ऐसे विक्ति को जेल में डाल दिया उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सूपड़ा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज दिल्ली नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत एदी के आक्शन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विन केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एदी के आक्शन को चुनाती दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पटे की है शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपने गिरफतारी और फिर एडी दिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुखिमंतरी अरविंद केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली आचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अप्रेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुस सिंख्वी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी कि सियम के तदकाल किरफतारी के कोई जरुवत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याच्चका पर भी फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए आत्रिक्त समय की मांग की केजरिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पाँच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भारती जंता पार्टी कह रही है कि बोया पेड वबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज्रिवाल किरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मातिन है संजे सिंगी रिहाई के बाद आम आदमी पार्ठी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरभ भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच सावित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल ईडी ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके सीडियार से भी इसके पुष्टरी होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो के पुष्टरी गोवा में आमाद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था पार रहे हैं कहीं कोई मनीट्रल स्टाबलिश नहीं कर पार रहे हैं तो हम तो भारतिय गोवा में पार्टी के लिए काम करते रहेंगे यह लडाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाईयां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूगा शराब घुटाले में पूश्ताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पार्टी के दूसरे निताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सियां लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दुर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था आतीशी ने चायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पार्टी की अगरिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर किजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भादवाज दिल्ली आज तक अमस्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्य मंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाइकोर्ट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अप्रेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था पामले की सुनवाई दिले हाई कोर्ट की जस्टिस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉ आपकी होगी ना सर्फ केजरिवाल को पुरी आम आदमे पार्टी को कि निर्णा हाई कोट का क्या आताय करनो कितने बजे यह फैसला आज सकता है जी अर्पिता यह फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस स्वन कांता शर्मा डेली हाई कोट की जज है वो देंगी बे दूनों को चालंज किया है उन्होंने इसके सवेधानिक वैदता को चालंज किया है और यह बताया है कि कैसे जो है एडी ने दो साल पहले की जो एफ़ाई आर थी उसके बाद आने के बाद कैसे उनको अरेस्ट किया कैसे यह एक सोची समझी साजर्ट कि ठीक जबरल कोई मनी ट्रेल नहीं साबित कर पाया इडी उसके आला इसी के ऑपोसिट में इंसोस्मेंट डिरेक्टर का हाई कोड के सामने यह कहना था कि जो सारी ट्रांजेक्शन हुए यह हवाला के थू हुई है और यह सब कैश ट्रांजेक्शन से जिसको ढूंडने में हमें बहुत समस् ही है और उन्हों ने यह कहा कि हम कन्कुलूजन के बहुत तर्मीयर हैं इसलिए उन्हों ने कहा कि इससे पर किसी भी तरह का रिलीव देना चाहिए वो रिमान Congress कह लिए चाहिए और कि आुब किसी भी तरह की जिएना बहुत खराबभ होगा इस के से के लिए क्योंगे हम करो रहने संधूल थभी कुच्छ की गई आफ उनसे भी पूस्ताच ग़ी तो कही न मैं न शक चाहँ जो पर टाइबस की जड़तों ऐसी रहे होड़ कॉनकि जर wait 2 को कुझ की यह इन improper पूर्फ और के लिग चाहिए लिकल्स के же है नहीं बहुर आब अर्विन के जिवाल जी ने भी यह पॉंट आउट किया कि कैसे जो है शारत शांद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वो इलेक्टोरिल बॉंड्स पच्पन करोर के बीजेपी को देते हैं तो यह तमाम तरह की चीजे हैं जो काउंटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पहल से रिलीफ नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रहे है कि हाई कोट से शायद के जिवाल जी को कोई रिलीफ मिले इस ताइम पर हाँ अब उनके पास अगर आज कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो उनके पस आगे का रस्ता जो होगा वो सुप्रीम कोट का के सामने जाने का हो कोट है जहां पर MP MLA कोट है जहां से जहां पर इसकी सुनवाई होगी उसके बाद वो हाई कोट आएंगे उसके बाद सुप्रीम कोट आएंगे तो यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर है अभिशेक मानुसेंग भी वह उनको यह एड़ाइस देते हैं कि वह सुप् दानिक वैदिता को जो चालेंज करना जो उन्होंने हाई कोट में किया क्या हो सुप्रीम कोट में भी करते हैं कि नहीं करते हैं यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोट अपना फैसला कि पक्ष में देता है जी कि आप नजब बनाए रखे आगे आपसे अपडेट लेंगे में दूखी दूसरी तरफ दिली शराब नीती गोटाले केस में न सिर्फ मोख्य मंत्री बलके आम आदमी पार्टी के वरिश नेता और डेप्टिस यह मनीश सौधिया और स्वास मंत्री सतेंद जैन जेल में हैं इसी केस में आपके राज्य सबास सांसद संजसिंग सुप्रीम कोर्स से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आए हैं आम आदमी पार्टी के एक और नेता इस शराबनीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई के स्थानों पर बीते दिनों चापे मारी पी हुई चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करें आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग कथित शराब घोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहर आए तो भष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस घोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको यह जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को निश्म में धखेलने का काम अर्विंद केजर्वाल और आप लोगों ने मिलके किया है आपने दिल्ली की लोगों को लूटने का काम किया। तब से असली घोटाला शुरू है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जिल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आभी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेटचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल खड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूँ चुनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी है वो एड़ी इंकम टेक्ष और सीविया है जिस हसाथ देश में बांटने का काम किया जा रहा है भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है नफरत की राजिती की जारी है उसलिए हम सब नेता आपकी लड़ाई के लिए हम सब लोग आए हैं और आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने ब्रेश्टचार के खलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रेश्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है ते सब एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रेश्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रेश्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता घश्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टीज को नरेंद्र मोधी, ED, CBI, इन इंस्टिटिश्टिश्ट को कैप्चर करके से कि फाइनेशली मुनं अप् 5 एक साथ को अधर कर दो जो हस्hö nadie बस्टेनी आस को अंदर्ड़ नाता उसको अंदर लजो स्कूलADE उसको अनदर कर दो कांग्रेस पार्टी का खाते फ्रीज कर दो कि ए नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष कारौफ है कि भ्रष्टाचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है चुनों में सबको समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया औरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनेतिक तरीके से बिढ़ाय को सांसरों की खरीद फरुक्ष करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोक्रिसी को औ स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बोता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन के खिराब भी कारवाई थे रहे हैं घष्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्रों को बचाने का समधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के बी तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है, दूसरे तरफ लोगसभा चनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैमपेइन वाली तस्वीर सामनी जिसमें दिले के मुखे मंतरी केजरिवाल को सलागों की पीछे दिखाए गया इस तस्वीर की नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद हैं केजरिवाल का आगी क्या होगा? कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा? क्या संजय सिंकी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है? इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर ठिका है केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेतिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुआत कर अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुकने नहीं दिया आज ताना सास सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अर्विंद केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से ये कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए केजरिवाल की गिरफ्तारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को भुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफ्तारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने आई आरस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प जिया ऐसे विक्ति को जेल में डाल दिया उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सूपड़ा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज दिल्ली नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरू आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या खलत केजरिवाल ने एडी के आक्शन को चुनावते दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पढ़ टे की है शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपने गिरफतारी और फिर एडी दिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाले याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सबको इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी कि सियम के तदकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं इडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी आचका पर भी फैसला आदा है राउज एवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी आचका पर फैसला आएगा जिसके जरिये उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक्त समय की मांग की केजरिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्टी जन्ता पार्टी कह रही है कि बोया पेड वबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज्रिवाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मा दिन है संजे सिंगी रहाई के बाद आम आदी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्चता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच सावित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल ईडी ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केजरिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए ना केवल बयान बलके सीडियार से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो के पुष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था पहले भी हमने कहा था कि अगर भारतियांता पार्टी के इसारफ पर एडियो सी ब्याई हमारे नेताओं को संब्द नहीं देगी नहीं पुलाएगे तो हम यह आशर होगा कि बिल्कुल बेबुनियाद आरोपों में यह जो नोटिसेस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्फ पैर नहीं है और अब तक आपको ही पता है धाईसों से जाधा रेड हो गई कोट पूछ रहा है तबी संजय जी कोई बेल मिली कोट पूछ रहा है कि भाई यह एवेडेंस का है प्रमार का है सुबूत का है कोई सुबूत नहीं दे पा रहे हैं कहीं कोई मनीट्रल स्टाबलिश नहीं कर पा रहे है तो हम तो अब भारतिय निताप पार्टी सी कह रहे है आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन E.D. की जाँ जारी है पुछताज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाईयां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुष्टाज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आदमी पार्टी के दूसरे नेताव की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सियां लेकिन बीजी पी का कहना कुछ और है दुर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आमादमी पार्टी की अगरिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर किजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूच्चाज की दूसरे कुष्ट शुरू हो चुकी है अमीद भादवाज दिल्ली आज तक नश्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चनौती देने वाली मुखी मंतरी अर्विन केजवाल की याचिका पर आज दिल्ली हाई कोट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अप्रेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था मामले की सुनवाई दिल्ली हाई कोट की जस्टेस सुन कांता शर्मा के अदिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरवाल आपकारी नीती घुटाली के मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग के अपरात के वो दोशी ही दिख रहे है आम आदमी पार्टी ने घुटाली में हुई आई की एक हिस्से का उपयोग गोगा के विधान समद चनावों में किया और ये पैसा चनाव अभियान में खर्च किया गया करनु शार्दा हमाई से तमाई सयोगी इस वक्त जुट चुकी है यानि आज आज इस बात की होगी ना सिर्फ केजरेवाल को पुरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णय हाई कोट का क्या आता है करनू कितने बजे ये फैसला आज सकता है जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस स्वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विं केजरेवाल ने अपना अर्रेस्ट और अपना रिमांड ओर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओर राउज अवेन कि जो ए फाई आर थी उसके बाद आने के बाद कैसे उनको अर्रेस्ट किया कैसे ये एक सोची समझी साजिट थी कि ठीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्टी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाए उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के बाद एक सारे नेताओं को अंदर करने का जो परपस है उससे कुछ पूफ नहीं हो रहा है क्योंकि उन्होंने फिर से यही दलील दी कि कोई मानी ट्रेल नहीं साबित कर पाया इडी उसके आला इसी के ऑपोजिट में इन्सोर्समेंट डिरेक्टरी का हाई कोड के सामने ये कहना था कि जो सारी जिसको ढूणने में हमें बहुत समस्या आ रही है पर उन्होंने ये कहा कि हम कंक्लूजन के बहुत तर्मियर हैं इसलिए उन्होंने कहा कि इस स्टेज पे किसी भी तरह का रिलीव देना चाहे हो रिमांड के लिए चाहे हो अरेस्ट के लिए किसी भी तरह का रिलीव देना बहुत मुश्किल बहुत खराब होगा इस के लिए क्योंकि हम केस को सॉल्फ करने के बहुत आसपास हैं उन्होंने तमाम तरह की चीज़े बताई कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेट्मेंट निकलवाई है कल हमने देखा दुर्गेश पा इडी ने अपने दलीलों में हाइकोप के सामने यही बोला कि इस टाइम पर अगर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन केजरिवाल एक इंफुएंशल परसन है एक पोस्ट होल्ड करते हैं उनको अगर ऐसा इस टाइम पर कोई रिलीस दी आ जाए तो वो विट्निस इसको इ तो यह तमाम तरह की चीज़े हैं जो काउंटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पहले की बात किये जाए तो स्वन कांता शर्माजी के सामने इससे पहले बनी से सोधिया की भी बेल थी इससे पहले सत्यंदर जैन की भी बेल थी और संजे सिंग की भी बेल थी पर उ अगर आज कोई रिलीफ नहीं मिलता है एक सामने वह तो पस आगे का रसता जो और रिस्प रसता लोगा वह तुप्रैम कोट का के सामने जाने का होगा यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर है अभिशेक मानु सेंग भी वो उनको ये एडवाइस देते हैं कि वो सुप्रीम कोट आए और इस और इस रिमांड ओर्डर की समविधानिक वैदिता को जो जो चालेंज करना जो उन्होंने हाई कोट में किया क्या हो सुप्रीम कोट में भ गोटाले केस में न सिर्फ मोख्य मंत्री बलके आम आदमी पार्टी के वरिश नेता और डेप्टी सियम मनीश सौधिया और स्वास मंत्री रह सतेंद जैन जेल में हैं इसी केस में आपके राज्यसाबास सांसद संजसिंग सुप्रीम कोर्स से जमानत मिलने पर 6 मेने बाद बाहर आए हैं आम आदमी पार्टी के एक और नेता इस शुराबनीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई केस थानों पर बिते दिनों चापे मारी भी होई ये गहरी साजी से बारती जनता पाज़ी भाज़पा की चाल बाज़ीयों को राज़नीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है घिर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करें आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कफित शराब घोटाले की आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाला हुआ ये बाद तो सुन्जे सिंग भी स्विकार कर रहे है शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस घोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको ये जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नशब में धकेलने का काम अर्विंद केजरिवाल और आप लोगों ने मिलके किया है आपने दिल्ली की लोगों को लूटने का काम किया है यह तो साफ दिखाता है कि जो लोग पहले कहते थे कि अर्विंद केजरीवाल की खिलाफ कुछ नहीं है, उनसे पैसे भी लिए गए, उनको लोगसभा का टिकट भी दिया गया, और आज अर्विंद केजरीवाल जेल में है और जिनको कहा जाता था मनीम लॉंडरिंग के दिल्ली घोटाला शुरू है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खिलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी के इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जिल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपाक्ष आम आभी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेटचार की मुद्दे पर ही सरकार की मन्शर पर सवाल खड़े कि अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूं चुनोती देता हूं कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं वो एडी इंकम टेक्ष और सीविया हैं विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेश्टचार के खलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है ते सभी एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता घश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी इसको नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन्स को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं, क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो, जो स्टू बनाता उसको अंदर कर दो, कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष कारोप है कि ब्रश्टाचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है चुनों में सब को समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया औरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुक्त करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोकरिसी को और खोटा है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बहुता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन आपके खिराबी कारवाई गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्रों को बचाने का समधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के बी तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है, दूसरे तरफ लोगसभा चनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैमपेइन वाली तस्वीर सामनाई जिसमें दिल्ली के मुख्य मंतरी केजरिवाल को सलागों के पीछे दिखाए गया है इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद है केजरिवाल का आगी क्या होगा? कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा? क्या संजय सिंकी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है? इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर ठिका है केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेतिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुआत कर अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया आज ताना सास सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहाड में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है एक हम अर्भिनद केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्तर में केजरिवाल को सलाखूं के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से ये कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए केजरिवाल की गरफतारी के इर्दगेर्द चुनावी अभियान को भुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी डिल्ली के घर-घर दस्तक देगी दावाँ यही है कि डिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने आई आरस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प जोट दिया ऐसे विक्ति को जेल में डाल दिया उसका एक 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 हिसाब लोगतंत में आपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब बोड से दिल्ली की जनता इनके वोड़ पर चोत Đेने वाली है वोट पर चोत दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सुप्रा साफ करेंगी। तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे। साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं। कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या खलत। केजरिवाल ने एडी के आक्षन को चुनाते दी है। लहाजा नजरे अदालती फैसले पढ़ते की है। शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपने गिरफतारी और फिर एडी रिमांड को और सम्विधानिक बताया था। उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है। अब दो पहे ढ़ाए बजे आने वाले फैसले का इंतिजार है। डिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है। दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के वकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसला आना है राउस एवन्यो कोट से केजरिवाल की उसे याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की केज्रिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्ती जंता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मातेन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आदमी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके सीडियार से भी इसके पूछ्टी होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की बुष्ट्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ती को नगत भुक्तान भी किया गया था संबन नहीं देगी नोटिस नहीं देगी नहीं बुलाएगे तो हम यह आश्यर होगा बिल्कुल बेबुनियाद आरोपों में ये जो नोटिसेस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्फ पैर नहीं है और अब तक आपको ही पता है धाईसो से जाधा रेड हो गई अब पार्टिसी कर नहीं कर पारा हैं तो हम तो आप भारते दाज की तरहरा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाईयां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पूश्ताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आदमी पार्टी के दूसरे निताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सियां लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था आतीशी ने चायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आदमी पार्टी की अगरिम पंक्ती का नित्रित तुए या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबके संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भादवाज दिल्ली आज तक नशकार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अपरेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था कामले की सुनवाई दिलिया हाई कोर्ट की जस्टिस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी इस वक्त जुट चुके हैं यानि आज आज इस बात की होगी ना सर्फ केजरिवाल को पुरी आम आदमे पार्टी को कि निर्णा हाई कोट का क्या आता है करनो कितने बजे यह फैसला आज सकता है जी अर्पिता यह फैसला जो है धाई बजे कि आस पास जस्टिस वन कांता श इडी में इन्वेस्टिकेशन करने के लिए उन दोनों को चालेंज किया है उन्हों ने इसके सविधानिक वैदता को चालेंज किया है और यह बताया है कि कैसे जो है इडी ने दो साल पहले की जो फाय थी उसके बाव बाद आने के बाद कैसे उनको अरेस्ट किया कैसे यह ए क्योंकि उन्होंने फिर से यही दलील दी कि कोई मनी ट्रेल नहीं साबित कर पाया इडी उसके आला इसी के ऑपोजिट में इंसोस्मेंट डिरेक्टर का हाई कोड के सामने यह कहना था कि जो सारी ट्रांजेक्शन हुए है यह हवाला के थू हुई है और यह सब कैश ट्रांजेक्शन है जिसको ढूणने में हमें बहुत समस्या आ रही है पर उन्होंने यह कहा कि हम conclusion के बहुत near हैं, इसलिए उन्होंने कहा कि इस stage पर किसी बीतरह का relief देना चाहिए, अर्यस्ट के लिए किसी बीतरह का relief देना बहुत खराब होगा इस case के लिए क्योंकि हम case को solve करने के बहुत आस पास हैं. उन्होंने तमाम तरह की चीज़े बताई कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेट्मेंट निकलवाई है कल हमने देखा दुर्गेश पाथक जो कि गोवा एलेक्शन के कन्वीन अर्थे उनसे भी पूछताच की गई तो कही न कहीं जो है इसके चेंश करने में सिर्फ और सिर्फ इसलिए आ रहे है क्योंकि यह सारी ट्रांजिक्शन स्कैश में की गई है इसका कोई लिखक ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही इडी ने अपने दलीलों में हाइकोप के सामने यही बोला कि इस टाइम पर अगर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन केजरिवाल एक इंफुएंशल परसन है एक पोस्ट होल्ड करते हैं उनको अगर ऐसा इस टाइम पर कोई रिलीस दी आ जाए तो वह विटनिस इसको इं और होेज के पाउन पर युटा रिस्पॉंटरार आई सामने पर अब अगर पहले कि बात किये जाए तो स्वंक Focus शण शर्मा जी के सामने इससे पहले वनी से खुझिया की भी बेल थी इससे पहल fått Tahेंडर जहान की भी और Wheat Sanjay Singh की भी भेल थी. पर उनमें से किसी को भी वहां से रिलीफ नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रह था कि हाई कोड से शायद केज़वाल को कोई रिलीफ मिले इस ठाई पर अब उन के Patri lingu ंवाल करे कोड दी कोड़οι को कोड नहीं मिलता है तो उनमें के प जाएंगे जो कि राउजेवन्यू कोट है, जहां पर MP MLA कोट है, जहां से जहां पर इसकी सुनवाई होगी, उसके बाद वह हाई कोट आएंगे, उसके बाद सुप्रीम कोट आएंगे, तो यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर है, अभिशेक मानु सेंग भी, वह इस अरेस्ट और इस रिमांड ओर्डर की समविधानिक वैदिता को जो चालेंज करना है, जो उन्होंने हाई कोट में किया, क्या हो सुप्रीम कोट में भी करते हैं की नहीं करते हैं, यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए, तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है, जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोट अपना फैसला किस पक्ष में देता है। फाजपा की चाल बाज़ियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे को मुकाबला भी हमने किया है। कानून अपना काम करें है। केजरिवाल जो अच्छी सिक्षा दे रहे है, विजली दे रहे है, पानी दे रहे है, बस कि फ्री यात्रा दे रहे है, भुजूर्गों को तीर्थ यात्रा करा रहे है। उनका तुरंट हर्जी मुकद में घ्रिफ्तार करो, इस तीपा करो। अनुटंकी है, ड्रामे बाजी है, लोग समझ चुके हैं, एक बात फष्ट है, अर्विन केजवाल फष्ट है। आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग कथित शराब घोटाले की आरोप ने छे महिने बाद जेल से जमानत पर बहर आए, तो भष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए। शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है, तो उस घोटाले में जो अरूपी हैं, वो इस तरह की भाशा बोलते हैं, जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए, इनको ये जवाब देना चाहिए, कि दिल्ली के जिवाओं को निश्ब में धकेलने काम अर्विंद के जिवाल और आप लोगों ने मिलके किया है, आपने दिल्ली की लोगों को लूटने का काम किया, ये तो साफ दिखाता है कि जो लोग पहले कहते थे कि अर्विंद के जिवाल की खिलाफ कुछ नहीं है, उनसे पैसे भी लिए गए, उनको लोग सबा का टिक गोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है रश्टाचार के खलाफ जाच एजिंसियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई की साल से जेल में है मनी लॉन्डरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भष्टाचार के खलाफ चाच एजिंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जिल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आदमी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और भेट्टचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल खड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेटी को मैं कहता हूँ चुनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेटी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं वो एड़ी इंकम टेक्श और सीविया है जिस हसाथ देश में बांटने का काम किया जा रहा है भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है नफरत की राजिती की जा रही है उसलिए हम सब नेता आपकी लड़ाई के लिए हम सब लोग आए हैं और आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं विपक्ष की एक जुटता को भी बीजेपी ने ब्रस्टाचार के खिलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है तेस अभी एक हो गए है मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता ब्रस्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टीज को नरेंद्र मोदी EDCBI इन इंस्टिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष का आरोप है कि भष्टचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है चुनों में सब को समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुन किया उरे देश में लगातार और संबधानिक तरीके से औरनेतिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुक्ष करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ओपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टोरल डेमोक्रिसी को और स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतो गड़ा गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटेब होता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन आपके खिराब भी कारवाई करेंगे गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्रो को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लरना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव 2-3% 5% और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाव है तो एक तरफ केजरवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोकसभा चनाव के लिए आम आदमी पार्टी ने अपना नया चनावी कैम्पेइन लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैम्पेइन वाली तस्वीर सामनाई जिसमें दिल्ली के मुख्य मंतरी केजरवाल को सलागों के पीछे दिखाए गया इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद हैं केजरिवाल का आगी क्या होगा? कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा? क्या संजय सिंगी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है? इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर ठिका है केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेतिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरुप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुआत कर अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुकने नहीं दिया आज तानासास सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अर्विंद केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से ये कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए का संसे campus 25 मैं भोगा के यरिज्री वान कि गिरफ्तारी के इर्दगेर्द चुनावी अभियान को भुना गया इस ही पौस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के खर घर दस्तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गरफतारी का जवाब देंगे दिल्ली के जनता इनके वोटर पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोटर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सूपड़ा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैंपेइन के लिए किसी विशय को धूड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो जनता से क करें अब केजरिवाल की गिरफतारी के बाद उन्होंने अर्विन केजरिवाल को ही सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया आमादी पार्टी के दफ्तर में आप जैसे आते हैं देखिए जगे जगे ये पोस्टर लगाये जा रहे हैं और जल्दी ही आप दिल्ली ही नहीं बलक कि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत EDK अक्षिन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विन केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने EDK आक्षिन को चुनावती दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पटे की है शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपने गिरफतारी और फिर ED दिमान को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतिजार है डिली के मुख्यमंतरी अरवंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनावती देने वाले याचिकाबर दिली हाई कोट में फैसले के घढ़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के वकील अभिशेक मनुष सिंधे ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई ज़रूरत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्य असासर्श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसला आदा है राउस एवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की केज्रिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्ती जंता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आद्मी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली सरकार के मंत्री आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके सीडियार से भी इसके पुष्टरी होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो के पुष्टरी गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था पहले भी हमने कहा था कि अगर भारतियांता पार्टी के इसारफ पर एडियो सी बियाई हमारे नेताओं को संब्द नहीं देगी नहीं पुलाएगे तो हम यह आशर होगा कि बिलकुल बेबुनियाद आरोपों में यह जो नोटिसेस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्फ पैर नहीं है और अब तक आपको ही पता है धाईसों से जाधा रेड हो गई कोड पूच रहा है तो भारती निता पाटी से कह रहे है कि धर आसे तमगर हुनार आजमा है तो तीर आजमा हम जिगर आजमा है आम आद्मी पार्टी हमलावर है लेकिन E.D. की जाँ जारी है पुश्ताज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाईयां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुश्ताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे नेताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सियां लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रित तुए या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबके संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भादवाज दिल्ली आज तक नशकार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोट अपना नर्णे सुनाएगा तीन अपरेल को अदालत ने सभी पक्षो को सुनने के बाद अपना नर्णे सुरक्शित रख लिया था इडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाली के मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग के अपरात के वो दोशी ही दिख रहे हैं आधमी पार्टी ने घुटाली में हुई आई की एक हिस्से का उप्योग गोगा के विधान समद चनावों में किया और ये पैसा चनाव अभियान में खर्च किया गया करनु शार्दा हमाई से तमाई सयोगी इस वक्त जुट चुकी है यानि आज आज इस बात की होगी ना सिर्फ केजरेवाल को पुरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णय हाई कोट का क्या आता है करनू कितने बज़े ये फैसला आ सकता है जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बज़े के आसपास जस्टिस स्वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विं केजरेवाल ने अपना अर्रेस्ट और अपना रिमांड ओर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओर राउज अव पहले की जो ए फाई आर थी उसके बाद आने के बाद कैसे उनको अर्रेस्ट किया कैसे ये एक सोची समझी साजिट थी कि ठीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्थी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाए उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के बाद एक सारे नेता वैरेका हाइ कोट के सामने ये कहना था कि जो सारी ट्रांजिक्शन हूए हैं ये हवाला के जी सब एक चैस त्रांजिट का कि पर हो कि ये बहुत समस्य भीने ने हैं पर उन्होंने एक हम conclusion के बहुत नियर है इसलिए उन्होंने कहा कि इस stage पे किसी भी तरह का relief देना चाहे वो remark में के लिए चाहे वो arrest के लिए किसी भी तरह का relief देना बहुत मुश्किल खराब होगा इस case के लिए क्योंकि हम केस को solve करने के बहुत आसपास हैं उन्होंने तमाम तरह की चीज़े बताई कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेट्मेंट निकलवाई है कल हमने देखा दुर्गेश पाथक जो कि गोवा एलेक्शन के कन्वीन अर्थे उनसे भी पूछताच की गई तो कही न कहीं जो है इस्टाबलिष चेइन इस्टाबलिष करने में तिरफ और सिरफ इस लिए आ रहे है क्योंकि यह सारी ट्रांशक्शन स्कैश में की गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही एडी ने अपने दलीलों में हाइकोग के सामने यही बोला कि इस टाइम पर अगर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्विन केजरिवाल एक इंफुएंशल परसन है एक पोस्ट होल्ड करते हैं उनको अगर ऐसा इस टाइम पर कोई रिलीस दी आ जाए तो व महाम तरह की चीज़े हैं जो कांटर और रिस्पॉंऌ्स में आई सामने अगर पहले की बात की जाये तो सुन Kanta szirmaji के सामने इससे पहले पनी तैंशसोध्या की बेल ती इससे पहले सत्यंदर जैन की पी बेल और nh再स इंग की वहां से रिलीफ नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रहे है कि हाई कोड़ से शायद केजविवाल जी को कोई रिलीफ मिले इस ताइम पर हाँ अब उनके पास अगर आज कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो उनके पास आगे का रस्ता जो होगा वह सुप्रिंग कोड के सामने ढी जाने का होगा, यह देखना होगा कि स्वडरीफ कोड के सामने वह क्या चालंज करतें क्योंकि अभी यह बताना भी है तक भी प्रविन के पर बेल एक्रग इस गॉते हैं तो नहीं आए गैंघखने की रिण के लिए और इस arrest और इस remand order की समिधानिक वैदिता को जो challenge करना है जो उन्होंने हाई कोट में किया क्या हो सुप्रीम कोट में भी करते हैं की नहीं करते हैं यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोट अपना फैसला किस पक्ष में देता है ची कि आप नजब बनाए रखे आगे भी आपसे अपडेट लेंगे में दोखी दूसरी तरफ दिली शराब नीती गोटाले केस में न सिर्फ मोख्य मंत्री बलके आम आदमी पार्टी के वरिश नेता और डेप्टिस यह मनीश सौधिया और स्वास मंत्री रह सतेंद जैन ज यह गहरी साजी से बार्टी जिन का पाज़िए भाजपा की चाल बाज़ियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है गिर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करेंगा एजरीवाल जो अच्छी सिक्षा दे रहे है विजली दे रहे है पानी दे रहे है बस किफरी यात्रा दे रहे है भुजर्गों को तीर्थ यात्रा करा रहे है उनका तुरंट फरजी मुकदमे में घिरिपधार करो इस तीपा करो आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कफित शराब भोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब गोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको ये जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नशब में धकेलने का काम अर्विंद केजरिवाल और आप लोगों ने मिलके किया है आपने दिल्ली की लोगों को लूटने का काम किया है ये तो साफ दिखाता है कि जो लोग पहले कहते थे कि अर्विंद केजरि अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है रश्टाचार के खलाफ जाच एजिंसियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई की सोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में हैं मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में हैं बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजिंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जेल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आभी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और भेटचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल खड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूँ चुनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं वो एड़ी इंकम टेक्टर और सीविया है जिस हसाथ देश में बांटने का काम किया जा रहा है भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है नफरत की राजिती की जा रही है उसलिए हम सब नेता आपकी लड़ाई के लिए हम सब लोग आए है और आपकी लड़ाई लड़ रहे है विपक्ष की एक जुटता को भी बीजेपी ने ब्रस्टाचार के खिलाप अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है ते सभी एक हो गए है मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता ब्रस्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टीज को नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन्स को कैप्चर करके फाइनेंशली मोनोपली बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो, जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो, कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे? हम वो पत्ते नहीं हैं, हम वो पत्ते नहीं हैं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे, आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहें दरसल विपक्ष कारोप है कि ब्रश्टाचार का मुद्दा जुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से अनैतिक तरीके से बिढ़ाय को सांसरों की खरीद फरुक्ष करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पाटी ओपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टोरल डेमोक्रिसी को औस्थिर करती रही है घष्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्रों को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है ये चुनाव 2-3%, 5% और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाव है तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोकसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी ने अपना नया चुनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैमपेइन वाली तस्वीर साम्याई जिसमें दिल्ली के मुख्य मंतरी केजरिवाल को सलाको के पीछे दिखाए गया है इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद है केजरिवाल का आगी क्या होगा? कितने दिनों तक सलाकों में रहना होगा? क्या सण्जय सिंग की तरख केजरिवाल को भी कोट से रहात मिल सकती है? इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर टिका है केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को के चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेतिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लिहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुवात कर अर्विंद केजरिवाल जेल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अभ्यान कैसे चलेगा दिल्ली का चुनावी अभ्यान अर्विंद केजरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिनके लिए अर्विंद केजरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद केजरिवाल जी के लिए काम करें अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुकने नहीं दिया आज ताना सास सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहाड में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अर्विंद केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्रिक गोपाल राय ने समझाए जिस तरह से MCD से भाजपा की विदाई किये हमने अरविंद केजरिवाल को तुमने जेल में डाला है इस बार दिल्ली के लोग इसका हिसाब लेंगे और 25 मय को दिल्ली से लोग सभा में भी भाजपा की विदाई करेंगे अब आज के बाद चुनाव ही आंदोरन हम बनाएंगे और इस आंदोलन का समापन 25 मैं को होगा केजरिवाल की गिरफतारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ती ने आई आरस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प लिया ऐसे विक्ती को जेल में डाल दिया उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सूपड़ा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज दिल्ली नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत एदी के आक्शन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विन केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एदी के आक्शन को चुनाती दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पढ़ टी की है शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपने गिरफतारी और फिर E.D. दिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजर्वाल के वकील अभिशेक मनुष सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी कि सियम के तदकाल किरफ्टारी के कोई जरूरत नहीं है वह एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजर्वाल ही शराब घोटाले के मुख्य साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसला आदा है राउस एवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की केज्रिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्ती जंता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आद्मी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस्त दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके सीडियार से भी इसके पुष्टी होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो के पुष्टी गोवा में आमाद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था पहले भी हमने कहा था कि अगर भारतियांता पार्टी के इसारफ पर एडियो सी ब्याई हमारे नेताओं को संब्द नहीं देगी नहीं पुलाएगे तो हम यह आशर होगा कि बिलकुल बेबुनियाद आरोपों में यह जो नोटिसेस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्फ पैर नहीं है और अब तक आपको ही पता है धाईसों से जाधा रेड हो गई कोड पूछ रहा है तो भरते ना पार्टी से कहे थार है तो तीर आजवा हम जी गर आज़ माये आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन E.D. की जाँ जारी है पुश्ताज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई यां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुश्ताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आदमी पार्टी के दूसरे नेताव की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजंसिया लेकिन बीजी पी का कहना कुछ और है दुर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अब चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आदमी पार्टी की अगरिम पंक्ती का नित्रित तुए या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबके संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भार्दुआज दिल्ली आज तक नश्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली आज कोट अपना नर्णय सुनाएगा तीन अपरेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपने नर्णय सुरक्शत रख लिया था मामले की सुनवाई दिल्ली हाईकोट की Justice सुन कांता शर्मा के अदेख्षता वाली बेंच ने कि इडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले के मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग के अपरात के वो दोशी ही दिख रहे हैं आधमी पार्टी ने घुटाले में हुई आई की एक हिस्से का उपयोग गोगा के विधान समद चनावों में किया और ये पैसा चनाव अभियान में खर्च किया गया करनु शार्दा हमाई से तमाई सयोगी इस वक्त जुट चुकी है यानि आज आज इस बात की होगी ना सिर्फ केज्रेवाल को पुरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णय हाई कोट का क्या आता है करनू कितने बजे ये फैसला आज सकता है जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस स्वान कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विं केज्रेवाल ने अपना अर्रेस्ट और अपना रिमांड ओर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओर राउज अव पहले की जो ए फाई आर थी उसके बाद आने के बाद कैसे उनको अर्रेस्ट किया कैसे ये एक सोची समझी साजिट थी कि ठीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्टी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाए उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के वाद एक सारे नेता Alliance में नेता है कि एक सपूह का मैं आपने थिर स्पार्ड इत्रा ररिंफलेक्शन वेड़ी लेकिंगेशन जैज इसनास को डूटूझनने में में हमें बहुत समस्या आ रही है पर उन्होंने का कि हम मनें इसलिए उन्होंने का कि कि इसिघुे पर बिल्लीव करने के बहुत है उन्होंने तमाम तरह की चीज़े बताई कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेटमेंट निकलवाई है कल हमने देखा दुर्गेश पाथक जो कि गोवा एलेक्शन के कन्वीन अर्थे उनसे भी पूस्ताच की गई तो कही न कहीं जो है इस्ट अगर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन केजरिवाल एक इंफुएंचल परसन है एक पोस्ट होल्ड करते हैं उनको अगर ऐसा इस ताइम पर कोई रिलीज दी आजाए तो वह विटनिस इसको इंफुएंस कर सकते हैं उन्होंने बहुत सारी चीज़े बताई अर्वन केज कैसे जो है शाराथ चंद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वह इलेक्टूरिल बॉंस पच्पन करोड के बीजेपी को देते हैं तो यह तमाम तरह की चीज़े हैं जो काउंटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पहले की बात किये जाए तो स्वन कांता शर्मा जी के सामन इससे पहले बनीसे सोद्या की भी बेल थी इससे पहले सटेंदर जैन की भी बी बेल ठी और संजी सिंग की बील थी पर उन में से किसी को भी वहाँ से रिलीफ नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रहे है कि हाई कोड क्केजरिवाल जी गज ज ind 내일 रिलीफ मिले इस ताइम पर हैं अगा देल पास रुपर आज कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो न numerous कोई को ए में आल स्पाइन का होगा ये देखना होगा कि सुप्रीम कोट के सामने क्या चालेंज करते क्यूंकि अभी ये बताना भी यह ज़रोरी है कि अभी तक अरवट के जिवाल के अफनी नगी फाइल किकिः बैल अपलीकेशन और इस अरेस्ट और इस रिमांड ओर्डर की समिधानिक वैदिता को जो जो चालेंज करना है जो उन्होंने हाई कोट में किया क्या हो सुप्रीम कोट में भी करते हैं की नहीं करते हैं यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है जब जेल में हैं इसी केस में आपके राज़े सबास सांसद संजसिंग सुप्रीम कोट से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आए हैं आम आदमी पार्टी के एक और नेता इस शराबनीती से सम्बंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई केस थानों पर बीते दिनों चाप जिनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है घर गये हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करें अब आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कथित शराब घोटाले की आरोप में छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस घोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको ये जवाब देना चाहिए कि दिल्ली kे जुमाँ को नशब में धखिलनेका काम अर्विंद के जिवाल और आप लोगोंने मिलके किया आपने इंसे लोग पहले केटे थैं कि अर्विंद केज़िवाल चेल अरोपी और किंग्पिन वह बाहर हैं तो ये सीधा सीधा जो हैं कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है रश्टाचार के खलाफ जाच एजिंसियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई की पोदिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में है मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरपतारी को भष्टाचार के खलाफ चाच एजिंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपाक्ष आम आदमी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और भष्टाचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल ख़ड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूं चुनोती देता हूं कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी है वो एडी इंकम टेक्ष और सीविया है विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेश्टचार के खलाप अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है ते सभी एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता धश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी इसको नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन्स को कैप्चर करके financially, monopoly बना रहे हैं अपनी हैं क्या समझते हैं यह, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो, जो सकूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं, हम वो पत्ते नहीं हैं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो, अपनी उकात में रहें दरसल विपक्ष का आरोप है कि ब्रेश्टाचार का मुद्दा जुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुखी विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है और कई मुकदम है, एक के उपर, एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के दो, हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया औरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनेतिक तरीके से बिढ़ाय को सांसरों की खरीद फरुक्त करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोकरिसी को औस् लोट्टा है वो अंतोगता गड्डे में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बहुता है एक दन एक न एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन आपके खिराब भी कारवाई गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्रों को बचाने का समधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के बी तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है, दूसरे तरफ लोगसभा चनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया, और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से, आपके कैमपेइन वाली तस्वीर साम्याई जिसमें दिल्ली की मुख्य मंतरी केजरिवाल को सलाकों के पीजे द तस्वीर की नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से, शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद हैं, केजरिवाल का आगी क्या होगा, कितने दिनों तक सलाकों में रहना होगा, क्या संजय सिंगी तरग केजरिव को भी कोट से रहत मिल सकती है, इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाईकोट के निर्नाय पर ठिका है, केजरिवाल की अरदी पर सुन्वाई पूरी हो चुकी है, मंगलवार को कोट अपना निर्नाय सुनाएगा, मतलब कल का दिन केजरिवाल और आमादमी पार्टी के लिए ब आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है। देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है। लिहाजा साजिश के तहत केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया। उनको लगा कि अरविंद केजरिवाल देश का प्रधान मंत्री होसता है तो इसी नाते उन्होंने उसको अंदर किया। बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया। वही आज आम आद्मी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुवात कर दो जिल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अवियान कैसे चलेगा दिल्ली का चुनावी अवियान अर्विंद केजरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिनके लिए अर्विंद केजरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद केजरिवाल जी के के और बेवन के लोगों के कभी मानसंत्य शुंगे नहीं दिया। पॉस्टर में केजरिवाल को सलाखु के पीछे दिखा़ गया है जिस पर लिखाः जीव का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए इस बार दिल्ली के लोग इसका हिसाब लेंगे और 25 मई को दिल्ली से लोग सभा में भाजपा की विदाई करेंगे अब आज के बाद चुनावी आंदोरन हम बनाएंगे और इस आंदोरन का समापन 25 मई को होगा केजरिवाल की गिरफतारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने आई आरस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से दिली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रेश्टा चार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आपानी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैंपेइन के लिए किसी विशय को ढूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो जनता से कनेक्ट करे अब केजरिवाल की गिरफतारी के बाद उन्होंने अर्विन केजरिवाल को ही सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया मादी पाटी के दफ्तर में आप जैसे आते हैं देखिए जगे जगे ये पोस्टर लगाये जा रहे हैं और जल्दी ही आप दिल्ली ही नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पाटी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरू क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत EDK आक्शन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विंद केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने EDK आक्शन को चुनौती दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पटे की है शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपने गिरफतारी और फिर एडी रिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाले याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सबको इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तद्काल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं इडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी आचका पर भी फैसला आदा है राउज एवन्यू कोट से केजरिवाल की उसे आचका पर फैसला आएगा जिसके जरिये उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक्त समय की मांग की केजरिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्टी जन्ता पार्टी कह रही है कि बोया पेड वबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज्रिवाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मा दिन है संजे सिंगी रहाई के बाद आम आदी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्चता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच सावित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल एडी ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आद्मी पार्टी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके सीडियार से भी इसके पूछ्टी होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्ष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुकतान भी किया गया था पहले भी हमने कहा था कि अगर भारतियांता पार्टी के इसारफ पर एडियो सी ब्याई हमारे नेताओं को संब्द नहीं देगी नहीं पुलाएगे तो हम यह आशर होगा कि बिलकुल बेबुनियाद आरोपों में यह जो नोटिसेस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्फ पैर नहीं है और अब तक आपको ही पता है धाईसों से जाधा रेड हो गई कोड पूछ रहा है तबी संज़जी कोई बेल मिली कोड पूछ लागे भाई यह वेडेंस का आई प्रमाल का क्या आई सुबूत का कोई सुबूत नहीं दे पा रहे हैं कहीं कोई मनीट्रिल स्टाबलिश नहीं कर पा रहे हैं तो हम तो आप भारती इंता पार्टी से कह रहे हैं कि इधर आ से तमगर हुनर आजमाएं तो तीर आजमा हम जिगर आजमाएं। जो आम आदमी पार्टी के दूसरे निताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही हैं जाँच एजन्सियां लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है। अब आप नेताओं से पूछ चाज की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है। अमीद भादवाज दिल्ली आज तक। दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चनौती देने वाली मुख्य मंतरी अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोट अपना नर्णय सुनाएगा। तीन अपरेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णय सुरक्षित रख लिया था। मामले की सुनवाई दिल्ली हाई कोट की जस्टेस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की। केरविन केजरवाल आपकारी नीती घोटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग की अपरात की दोशी ही दिख रहे हैं। जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस स्वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केजरेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओडर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओडर राउज अव जो साल पहले की जो ए फाई आर थी उसके बाद आने के बाद कैसे उनको अरेस्ट किया कैसे ये एक सोची समझी साजिट थी कि ठीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्टी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाया उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के वाद एक सारे प्रेटाओं को अंदर करने का जो परपस है उससे कुछ पूफ नहीं हो रहा है क्योंकि उन्होंने फिर से यही दलील दी कि कोई मानी ट्रेल नहीं साबित कर पाया इडी उसके आला इसी के ऑपोजिट में इंसोर्समें डारेक्टरी का हाई को के सामने ये कहना था कि जो सार इस स्टेज पर किसी बेट रुलिव देना चाहे वो रिमांड के लिए चाहे वो रर्यस्ट के लिए किसी बेट आतर्ब देना बहुत मुष्किल भूट खराब होगा इस के लिए क्योंकि हम केस को सॉल्व करने के बहुत आसपास हैं उन्होंने तमाम तरह की चीज़ें बता इसलिए आ रहे हैं क्योंकि यह सारी ट्रांसेक्शन्स कैश में की गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही इडी ने अपने अपने दलीलों में हाइकोप के सामने यही बोला कि इस टाइम पर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्विन केजरिवाल एक इंफ साराथ चंद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वो इलेक्शोरिल बॉंस का पच्पन करोड के बीजेपी को देते हैं तो यह तमाम तरह की चीज़े हैं जो काउंटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पहले की बात किये जाए तो स्वन कांता शर्माजी के सामने इससे पह रिलीफ मिले इस ताइम पर हाह आब उनके पास अगर आज कोई रिलीफ नहीं मिलता तो उनके पस आग ten आगे का रस्ता वह वह सु्रीम कोट काप के सामने जाने का होगा गे देखना ओगा कि सुप्रीम कोट के सामने वह क्या अजा शालен्ज करते हैं क्या अभी ये बतान होगी उसके बाद वो हाई कोट आएंगे उसके बाद सुप्रीम कोट आएंगे तो यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर है अभिशेक मानुसेंग भी वह उनको यह एडवाइस देते हैं कि वह सुप्रीम कोट आए और इस और इस रिमांड ओर्डर की सविधानिक व ची कि आप नजब बनाए रखे आगे आपसे अपडेट लेंगे महीं दूखी दूसरी तरफ दिली शराब नीती गोटाले केस में न सिर्फ मोख्य मंत्री बलके आम आदमी पार्टी के वरिश नेता और डेप्टिस यह मनीश सौधिया और स्वास मंत्री रह सतेंद जैन जे यह गहरी साजिस है बार्टी जन्ता पाजी पाजपा की चाल बाजियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है घिर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करेंगा आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कथित शराब घोटाले की आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भरष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस घोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको ये जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नश्ब में धकेलने का काम अर्विंद केजरिवाल और आप लोगों ने मिलके किया है आपने दिल्ली की लोगों को लूटने का काम किया ये तो साफ दिखाता है कि जो लोग पहले कहते थे कि अर्विंद केजरिवाल की खिलाफ कुछ नहीं है उन तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग पिलहाल जमानत पर है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में है मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरपतारी को भष्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की विपक्ष आम आदमी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और भेटचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्शव पर सवाल फड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूं चुनोती देता हूं कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टिय है वो एड़ी इंकम्टेक्श और सीविया हैं जिस हसाथ देश में बांटने का काम किया जा रहा है भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है नफरत की राजिति की जारी है इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों की लूट का हिसाब हो रहा है ते सभी एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता घश्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टीज को नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो, जो हस्पतार बनाता उसको अंदर कर दो, जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो, कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे कि दरसल विपक्ष्ट आरोफ है कि ब्रष्टचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से त्यार किया गया है और मुखी विपक्षी नेताओं और अधिका विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है चुनों में सब को समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुख्ट करके दबाव बनाके किंद्री एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोक्रिसी को और स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बहुता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्र को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिं इंदुस्तान के बीच में चुनाओ है। इंदुस्तान के बीच में चुनाओ है। कल दिल्ली हाइकोट के निर्ने पर टिकाए। केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई फूरी हो चुकी है। मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा। मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है। इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया। आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है। केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आद्मी पार्टी राजनेतिक शडियंत्र करार दे रही है। केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा। दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है। लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया। उनको लगा कि अर्विंद केजरिवाल देश का प्रधान मंतरी होसता है तो इसी नाते उन्होंने उसको अंदर किया बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुवात कर दो अर्विंद केजरिवाल जेल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अभियान कैसे चलेगा दिल्ली का चुनावी अवियान अर्विंद के जरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिन के लिए अर्विंद के जरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद के जरिवाल जी के लिए काम करें अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया आज तानासास सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अरविंद केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाय गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए केजリवाल की गरफतारी के इर्दघेर्द्चुनावी अभियान को भुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पाठी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है जिल्ली के वोटर ही केजलीवाल की गरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को, आपके भाई को, एक लोग प्रिय मुख्य मंद्री को जो तीन बार से आपने चुना, प्रचन्द बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ती ने A shark की नौखरी को लात मारके देश सेवा का संकल्प लिया, ऐसे व्यक्ति को जेल में डाल दिया, उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है, इसलिए नारा दिया है, जेल का जवाब वोट से. दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है, वो इनके ब्रष्टाचार का जवाब वोट पर चोट देके देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सुप्रा साफ करेगी. आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज देखेंगे आज तक भ्यूरो आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या खलत केजरिवाल ने एडी के आक्शन को चुनावते दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पर ठीकी है शराब नीथी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर एडी दिमांड को औस समविधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे डाए बज़े आने वाले फैसले का अंतिजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनौती देने वाले याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले की घड़ी आ गई ए दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुष सिंग्वी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफ़तारी के कोई जरुवत नहीं है वह एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्या साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसलाना है राउज अवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की केजिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पाँच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केजिवाल की गिरफतारी को लोग सभाचुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्ती जनता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजय सिंग की रहाई के बाद आम आद्मी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजय शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभारी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके CDR से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था अगर भारतिय अंता पार्टी के शारब पर एडियो सी बियाई हमारे निताओं को सम्मन नहीं देगी नोटिस नहीं देगी नहीं बुलाएगी तो हमें आशर होगा बिल्कुल बेबुनियाद आरोपों में ये जो नोटिस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्प एर नहीं है और अब तक आपको भी पता है धाईसो से ज़्यादा रेड हो गई अब आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन E.D. की जाँ जारी है पुछ ताज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई यां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुछताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे नेताव की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सिया लेकिन बीजी पी का कहना कुछ और है दुर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आती शीने शायद दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अगरिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूच्चाज की दूसरे कुष्ट शुरू हो चुकी है? अमित भाठवाज दिल्ली आज तक नमस्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चनौती देने वाली मुख्य मंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अपरेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था मामले की सुनवाई दिल्ली हाई कोट की जस्टेस स्वन कांता शर्मा के अदिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाली की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग की अपरात की वो दोशी ही दिख रहे है आम आदमी पार्टी ने घुटाली में हुई आई की एक हिस्से का उपयोग गोगा के विधान समद चुनावों में किया और ये पैसा चुनाव अभियार में खर्च किया गया करनु शार्दा हमाई सथ हमाई सयोगी इस वक्त जुट चुकी है यानि आज आज इस बात क्यों होगी ना सिर्फ केज्रिवाल को पूरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णाय हाई कोट का क्या आता है करनू कितने बज़े ये फैसला आज सकता है जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केज्रेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओर राउजर वेनी को एरेस्टिकेशन करने के लिए उन दोनों को चालरंज किया है उन्होंने इसकी सविधने को वेदता को चालरंज किया और जे बताया है कि कैसे जो है E DION, दो शाल पहले की जे की जो फैर ती उसके बाद आने के बाद कैसे उनको करने का अरेस्ट किया कैसे ये एक सोची हो रहा है क्योंकि उन्होंने फिर से यही दलीन दे कि कोई मानी ट्रेल नहीं साबित कर पाई या इडी उसके आला इसी के ऑपोजट में इंसोर्स्मेंट डारेक्टरी का हाई कोड के सामने यह कहना था कि जो सारी ट्रांजेक्शन हुए है यह हवाला के थू हुई है और यह समस्या आ रही है यह करो मने यह कहा कि हम u Зबाइस करने के बहुत है उन्होंने तुमाम कि चिजये बताई कि उन्होंने गोव के लिड़्क को भी समन किया था और तेरेंट след कर दख जोकित हम सवेक्टन को करने की बहुत असपास है उन्होंने तमाम तरह की चीजह बताई कि उनसे भी पूस्ताच की गई तो कही न कहीं जो है इस्टाइबलिश चेंट करने में सिरफ एस्टाइबलिश करने में इसलिए आ रहे हैं क्योंकि यह सारी ट्रांजिक्शन्स कैश में की गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही इडी अपने अपने दल कर सकते हैं उन्होंने बहुत सारी चीजे बताई अर्विंके जिवाल जी ने भी यह पॉंट आउट किया कि कैसे जो है अश्राच चंद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वो एलेक्टोरिल बॉंच पच्पन करोड के बीजेवी को देते हैं तो यह तमाम तरह की चीजे हैं जो का कि अश्राच चंद्रेडी को भी वहां से रिलीफ नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रहे है कि हाई कोड से शायद के जिवाल जी को कोई रिलीफ मिले इस ताइम पर हाँ अब उनके पास अगे का रस्ता जो होगा वह सुप्रीम कोड के सामने जाने का होगा यह देखना कोड है जहां पर MP MLA कोड है जहां से वजहां पर इसकी सुनवाई होगी उसके बाद वहाई कोड आए उसके बाद सुप्रीम कोड आएंगे तो यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर है अभिशेक मानु सेंग वी वह उनको यह एडवाइस देते हैं कि वह सुप्र इधानिक वैदिता को जो जो चालेंज करना जो उन्होंने हाई कोड में किया क्या हो सुप्रीम कोड में भी करते हैं कि नहीं करते हैं यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोड अपना फै प्रिम कोर्स से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आए हैं आम आदमी पार्टी की एक और नेता इस चराबनीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई केस थानों पर बीते दिनों चापे मारी भी हुई यह गहरी साजी सेवारती जंता पार्टी भाजपा की चालवाजियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है गिर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करें केज़रीबा जो अच्छी सिक्षा दे रहें बिजली दे रहें पानी दे रहें बस किफरी और दे रहें भुजुर्गों को तीरत यात्रा करा रहें उनका तुरन फरजी मुगत में घरिपतार करो इस तीपा करो आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कफित शराब भोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भरष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब गोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको यह जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नश्ब में धखिलने का काम अर उनसे पैसे भी लिए गए उनको लोग सबा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरी वाल जेल में है और जिनको कहा जाता था मनी लॉंडरिंग के आरोपी और किंग पिन है वो बाहर है तो यह तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में है और कई की खलाफ कड़ी कारवाई हुई है मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जिल में है। बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरपतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है। और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की। इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है। विपक्ष आम आदमी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेश्टाचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्शपर सवाल फड़े किये। अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूँ चुनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं वो एडी इंकम टेक्श और सीविया है। विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेश्टचार के खलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया। इन परिवारवादी ब्रश्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है। तो यह सब एक हो गए हैं। मैं कहता हूँ ब्रश्टाचार हटाओ। तो वो कहते हैं ब्रश्टाचारी बचाओ। आम आदनी पार्टी के बड़े नेता घश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी इसको नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन्स को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं है हम वो पत्ते नहीं है जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहे हैं दरसल विपक्ष का आरोप है कि ब्रेश्टचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है कि विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है कि चुनों में सबको समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया औरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुख्ट करके दबाव बनाके किंद्रिय एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ओपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टोरल डेमोक्रिसी को औस्थिर करती रही है गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगे मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्र को बचाने का समधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है ये चुनाव 2-3%, 5% और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाव है रश्टाचार के खिलाफ कारवाई हो या राजनीती समय के साथ अभी और ये गदी पकड़ेगी साफ है कि अपकी बार भीता है रश्टाचार पर तकराथ तो एक तरफ केजरवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोगसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी ने अपना नया चुनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैमपेइन वाली तस्वीर सामनाई जिसमें दिल्ली के मुख्य मंतरी केजरिवाल को सलागों के पीछे दिखाए गया है इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद हैं केजरिवाल का आगी क्या होगा, कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा, क्या संजय सिंग्की तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर ठिका है केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है, मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेटिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुवात कर दो अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुकने नहीं दिया आज ताना साथ सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अर्विंद केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से ये कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए के जडिवार की ग्रफतारी के इुर्द गेष्ध चनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी डिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही ए कि गजरिवार की गरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने आई आरस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प लिया, ऐसे व्यक्ती को जेल में डाल दिया उसका एक-एक हिसाफ लोगतंतर में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिली से सूप्रा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैंपेइन के लिए किसी विशय को ढूड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो जनता से कनेक्ट करे अब केजरिवाल की गिरफतारी के बाद उन्होंने अर्विन केजरिवाल को ही सबसे बड़ा मुद्दा बना दी आमानी पाटी के दफ्तर में आप जैसे आते हैं देखिए जगे जगे ये पोस्टर लगाये जा रहे हैं और जल्दी ही आप दिल्ली ही नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमानी पाटी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत अर्विंद केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एडी के आक्शन को चुनाते दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पटे की है शराब नीदी घोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देखर अपनी गिरफतारी और फिर एडी दिमांड को और सम्विधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुकी है अब दोपहे ढाए बजे आने वाले फैसले का इंतिजार है दिली के मुकि मन्टरी अरवन्दि केजरिवाल की गिरफतारी को चुनवती देने वाली याचिकाबर दिली हाइकोर्ट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के वकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसला आदा है राउज एवेन्यो कोट से केजरिवाल की उस याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की केज्रिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पाटी ने अरविंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभाचुनाओ का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पाटी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भारती जनता पाटी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आदमी पाटी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूचता चुई होर दल्ब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ E.D. का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलकि CDR से भी इसके पूश्री होती है E.D. का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो के पुश्री गोवा में आमाद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था पार है कहीं कोई मनीट्रिल स्टाबलिश नहीं कर पार है तो हम तो अब भारती एंटापार्टी से कह रहे हैं कि इदर आ से तमगर हुनर आजमाएं तो तीर आजमा हमजिगर आजमाएं आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन E.D. के जाँज जारी है पुष्टाज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाईयां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूगा शराब घुटाले में पुष्टाज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे नेताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सियां लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दुर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर के जरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबके संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भादुआज दिल्ली आज तक नश्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाइ़ कोट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अप्रेल को अदालत ने सभी पक्षो को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्शित रख लिया था आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है, उनके पास ऐसे सबूत हैं, जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग की अपरात की वो दोशी ही दिख रहे हैं. आम आदमी पार्टी ने घुटाले में हुई आई की एक हिस्से का उपयोग गोगा के विधान समद चुनावों में किया और ये पैसा चुनाव अभियान में खर्च किया गया। वो देंगी, बेसिकली इस याचिका में अर्विन केज्रेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओडर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओडर राउजर वेनी कोट ने दिया था, ED को, ED में इन्वेस्टिकेशन करने के लिए, उन दोनों को चालेंज किया है, उन्हों एक सोथी समझी साजेट थी, कि फीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्थी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाए, उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के बाद एक सारे नेताओं को अंदर करने का जो परपस है, उससे कुछ प्रूफ नहीं हो रहा है, क्योंकि उन् फिर्लाइक्शन हुए है, यह हवाला के थुख हुई है, और यह सब कैश ट्रांजेक्शन से जिसको ढूणने में हमें सामस्या आ रही है, पर उन्होंने का कि हम अकलूछन के बहुत नियर हैं, इसलिए उन्होंने का है कि इस्टेज पर किसी बीतरह का रिलीज देना चाहे तो रेमांड के लिए, चाहए और अरेस्ट के लिए किसी भी तरह करीलिफ देना जब हो क्योंकि हम केस को सॉल्फ करने के बहुत आसपास है। उन्होंने तमाम तरह की चीजे बताई कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेट्मेंट निकलवाई है कल हमने देखा दुर्गेश पाथक जो कि गोवा एलेक्शन के कन्वीन अर्थे उनसे भी पूस्ताच की गई तो कही न कहीं जो है इसलिए है क्योंकि यह सारी ट्रांजक्शन कैश में की गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वाज़ा से ही एडी ने अपने डलीलों में हाइक के सामने यही बोला कि इस ताइम पर अगर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन केजरिवाल एक एक पोस्त होल्ड करत सकते हैं उन्होंने बहुत सारी चीजे बताई अर्विन केजरिवाल जी ने भी यह पॉंट आउट किया कि कैसे जो है अगर पहले की बात किये जाए तो स्वन कांता शर्मा जी के सामने इससे पहले बनीसे सोद्या की भी बेल थी इससे पहले सत्यंदर जैन की भी बेल थी औ वहाल कि ब्राः अगर उनने से किसी को वहाँ से रिलीव नहीं मिल थी पर अगे का रसता यह वह सुप्रिण कूर जाने का ओंगा Crisp size क्या जाते ही बताना भी यह जरूरी है कि अभी तक कर विन क्हिए ीवाल जी कि प्रॉपर पैल आप्लिक सामने ही लागी के जाने का होगा वो नीचली अडालत में जाएंगे जो कि राव जेवन्यू कोड है, जहां पर MP MLA कोड है, जहां से जहां पर इसकी सुनवाई होगी, उसके बाद वो हाई कोड आएंगे, उसके बाद सुप्रीम कोड आएंगे, तो यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर हैं, बहुत एहम बात होगी देखने के लिए, तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है, जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोड अपना फैसला किस पक्ष में देता है। इसमें कई के स्थानों पर बीते दिनों चापे मारी भी होई। कोई भी चारा नहीं दिख रहा है, कानून अपना काम करेंगा। एजरिवाल जो अच्छी सिक्षा दे रहे है, बिजली दे रहे है, पानी दे रहे है, बस किफरी यात्रा दे रहे है, भुजूर्गों को तीर्थ यात्रा करा रहे है, उनका तुरंट फरजी मुगद में घरिपतार करो, इस दीपा करो। आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कफित शराब भोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए, तो भरष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू होगे। शराब भोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है, तो उस गोटाले में जो अरूपी है, वो इस तरह की भाशा बोलते हैं, जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए, इनको ये जवाब देना चाहिए, कि दिल्ली के जिवाँ को नश्ब में धखिलने का काम अर्विंद के जिवाल और आप लोगोंने मिलके किया है, आपने दिल्ली की लोगों को लूटने का काम किया है, ये तो साफ दिखाता है कि जो लोग पहले कहते थे कि अर्विंद के जिवाल की खिलाफ कुछ नहीं है, उनसे पैसे भी लिए गए, उनको लोग सभा का टि तो वो जब E.D. ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरपतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजिंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपा जिल दे रही है भाजपा बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आद्मी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेश्टचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल फड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूं चिनोती देता हूं कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी है वो एडी इंकम टेक्श और सीविया है विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेश्टचार के खलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों की लूट का हिसाब हो रहा है ते सभी एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता धश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टीज को नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो जो हस्पतार बनाता उसको अंदर कर दो, जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं, हम वो पत्ते नहीं हैं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो, अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष टारोप है कि ब्रश्टचार का मुद्दा जुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है और कई मुकतम हैं एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के दो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुक्त करके दबाव बनाके किंद्रिय एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोक्रिसी को औ स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बोता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन के खिराब भी कारवाई थे रहे हैं गष्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्र को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है, दूसरे तरफ लोग सभा चनाव के लिए, आम आपनी पार्टी ने अपना नया चनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया, और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से, आपके कैमपेइन वाली तस्वीर सामने आई, जिसमें दि पीर की नीचे लिखा है, जेल का जवाब वोट से, आपकेजरिवाल का आगी क्या होगा, कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा, क्या संजय सिंकी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है, इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर टिकार, केजरिवाल की अरजी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है, मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा, मतलब कल का दिन केजरिवाल और प्रदान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की ग्रफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेटिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वही आज आम आदमी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुवात कर दो अर्विंद के जरिवाल जेल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अभियान कैसे चलेगा दिल्ली का चुनावी अभियान अर्विंद के जरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिनके लिए अर्विंद केजरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद केजरिवाल जी के लिए काम करें अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया आज ताना सास सरकार ने अर्विन केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अर्विन केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्रिक गोपाल राय ने समझाए दिल्ली में विधान सभा से भाजपा की विदाई किये हमने अरविंद केजरिवाल को तुमने जेल में डाला है इस बार दिल्ली के लोग इसका हिसाब लेंगे और 25 मई को दिल्ली से लोग सभा में भी भाजपा की विदाई करेंगे अब आज के बाद चुनावी आंदोरन हम बनाएंगे और इस आंदोरन का समापन 25 मई को होगा केजरिवाल की गिरफतारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आद्मी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्य मंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने I.R.S की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प लिया, ऐसे व्यक्ति को जेल में डाल दिया, उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है, इसलिए नारा दिया है, जेल का जवाब वोट से. दिल्ली की जटा इनके वोट पर चोट देने वाली है, वो इनके ब्रश्चाचार का जवाब वोट पर चोट देगेदेगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सुप्रा साफ करेगी. आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज ली नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां अमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिबाल को मिलेगी राहत EDK अक्षिन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विन केजरिबाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिबाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिबाल ने EDK आक्षिन को चुनौती दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पढ़ ठीकी है शराब नीदी खोटाले में गिरफतार केजरिबाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर ED दिमांड को और समविधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुके है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंदी केजरिबाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सबको इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिबाल के बकील अभिशेक मनुष सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी कि सियम के तदकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं इडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिबाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिबाल की दूसरी याचका पर भी फैसला आना राउज एवेन्यू कोट से केजरिबाल की उसी याचका पर फैसला आएगा जिसके जरीय उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अत्रिक्त समय की मांग की है केजरिबाल ने मांग की है कि एक हप्ते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्टी जन्ता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज्रिवाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मा दिन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आदी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्चता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भादवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल ईडी ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछताच हुई होर तलब है कि गोवा चुनाव के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभारी थे और आरोप है कि दिली शराब गुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाव परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए नकेवल बयान बलके CDR से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था अब तो हम पहले भी हमने कहा था कि अब अगर भारतिय अंता पार्टी के शारफ पर हमारे निताओं को संबन नहीं देगी नोटिस नहीं देगी नहीं पुलाएगी तो हम यह आशर होगा बिल्कुल बेबुनियाद आरोपों में यह जो नोटिस विज़े जा रहे हैं का कोई सिर पैर नहीं है और अब तक आपको भी पता है 200 से जादा रेड हो गई कोट पूछ रहा है तबी संज़जी को बेल मेली कोट पूछ रहा है कि भाई यह वेडेंस का है प्रमाल का है कोई सुबूत नहीं दे पा रहे हैं कहीं कोई मनीटरल स्टाबलिश नहीं कर पा रहे हैं तो हम तो अब भारतिय पार्टी से कह रहे हैं कि धर आसे तमगर हुनर आजमाएं तो तीर आजमा हम जिगर आजमाएं आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन E.D. की जाँ जारी है पुष्टाज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा हैं अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई यां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुष्टाज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे निताव की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजंसिया लेकिन बीजी पी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूच्चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भाठवाज दिल्ली आज तक नमस्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोर्ट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अप्रेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था पामले की सुनवाई दिले हाई कोर्ट की जस्टेस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचेका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत है जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग की अपरात की वो दोशी ही दिख रहे है आम आदमी पार्टी ने घुटाले में हुई आई की एक हिस्से का उपयोग गोगा के विधान समद चनावों में किया और ये पैसा चनाव अभियान में खर्च किया गया करनु शार्दा हमाई सथ हमाई सयोगी इस वक्त जुट चुकी है यानि आज आज इस बात क्यों होगी ना सिर्फ केज्रिवाल को पूरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णय हाई कोट का क्या आता है करनू कितने बज़े ये फैसला आज वक्त है जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केज्रेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओडर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओडर राउजर वेन कोट ने डिया था बरन उने दूनों को चाललेंज किया है उन्हूनम इसके अ भीद्धानिक वैदिता को चाललेंज किया है और गहें बताया है क्या colleagues मालिया फैसला पाफ्री ती कि उसके का आने के भाग माध कैसे उनको अरेस्ट किया कैसे एक सोच्दी समझी साजित ती ही जन्हें जन्हें से पहले आम आपनी पाथी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाया उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के बाद एक सारे नेताओं को अंदर करने का जो परपस है उससे कुछ प्रूफ नहीं हो रहा है क्योंकि उन्होंने फिर से यही दलील दी कि कोई मानी ट्र स्टेश pensionसे जिसको डूदने में हमें बहुत समस्यां आ रही है पर उन्होंने ऐसा क्योंकि हम के बहुन करने के बहुत यह कि इस रीकषड किसी बी तरह करें जाये, रिमान के लिए, वो बैक्षि करेंगे सफस्य के लिए क्सेश के लिए तरह कर ठीज कंप करने कीश लिए क्यों क्योंकि हम केसच कोने के बहुत आस्पास है, उन्होंने तमाम तरह की चीज़े बताए कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेटमेंट निकलवाई है कल हमने देखा दुर्गेश पाथक जो कि गोवा एलेक्शन के कन्वीनर थे उनसे भी पूस्ताच की गई तो कही न कहीं जो है इसलिए आ रहे है क्योंकि यह सारी ट्रांजक्शन के की गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही इडी ने अपने अपने दलीलों में हाई-कोट के सामने यही बोला कि इस टाइम पर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन केजरिवा जी ने भी यही पॉंट आउट किया कि कैसे जो है शराच चंद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वो एलेक्टोरिल बॉंच करोड के बीजेवी को देते हैं तो यह तमाम तरह की चीज़े हैं जो कांटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पहले की बात किये जाए तो स्व बहुत कम चांस लग रहे है कि हाई कुट से शयत केश्रीवाल ची को कोई रिलीफ मिले इस ताइम पे पर हाँ अब फॉनके पस कोई रिलीफ नहीं मिलता तो उनकेपास आगे एका रस्ता चाहोगा वह सबस्पिर्म कोट के सामने जाने का होगा बहे देखना होगा कि प्रॉ जहां पर MP MLA court है, जहां पर इसकी सुनवाई होगी, उसके बाद वो high court आएंगे, उसके बाद supreme court आएंगे, तो यह देखना एहम होगा, कि क्या उनके जो lawyer है, अभिशेक मानु सेंग भी, वो उनको यह advice देते हैं, कि वो supreme court आएंगे, और इस arrest और इस remand order की सविधानिक वैदिता को जो जो challenge करना है, जो उन्होंने high court में किया, क्या हो supreme court में भी करते हैं कि नहीं करते हैं, यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए, तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है, जब हमें पता चल जाएगा, कि high court अपना फैसला किस पक्ष में देता है चीक, आप नजब बनाये रखे, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे, वही दोखी, दुसी तरफ दिली शराब नीती, घोटाले केस में न सिर्फ मोख्य मंत्री बलके आम आदमी पार्टी के वरिश नेता, और डेप्टिस यह मनीश सौधिया, स्वास मंत्री रह सतेंद जै जेल में है, इसी केस में आपके राज्य सबास सांसत, संजे सिंग सुप्रीम कोर्स से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आए हैं, आम आदमी पार्टी के एक और नेता, इस शराब नीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर, इसमें कई केस थानों पर बीते दिनों चापे मारी पी हुई चारा नहीं दिख रहा है, कानून अपना काम करेंगा आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कखित शराब घोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भेश्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाला हुआ ये बाद तो संजय सिंग भी स्विकार कर रहे है शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस घोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको ये जवाब देना चाहिए ये तो साफ दिखाता है कि जो लोग पहले कहते थे कि अर्विंद केजरिवाल की खिलाफ कुछ नहीं है उनसे पैसे भी लिए गए उनको लोग सबा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरिवाल जेल में है और जिनको कहा जाता था मनी लॉंडरिंग के आरोपी और किंग पिन है वो बाहर है तो ये तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग फिलहाल जमानत पर है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में हैं मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंडर जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेष्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जेल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आभी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेश्टचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल फड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूं चिनोती देता हूं कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी है वो एडी इंकम टेक्श और सीविया है विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेश्टचार के खलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है ते सभी एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता धश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी इसको नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो जो हस्पतार बनाता उसको अंदर कर दो, जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं, हम वो पत्ते नहीं हैं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो, अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष टारोप है कि ब्रश्टचार का मुद्दा जुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है और कई मुकदम है एक के उपर, एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो, हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनेतिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुक्ष करके दबाव बनाके किंद्रिय एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोक्रिसी को और स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बोता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन कांटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूश लुए बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे की नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्र बैचाने का समिधान को बचाने का चुनाओ है और इसको लड़ना और जीतना बहुत ज़रूरी है यह चुनाओ कि दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाओ है तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोगसभा चुनाओ के लिए आम आपनी पार्टी ने अपना नया चुनाओी कैमपेइन लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैमपेइन वाली तस्वीर सामने आई जिसमें दिल्ली के मुख्य मंतरी केजरिवाल को सलागों के पीजे दिखाए गया है इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराव घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद हैं केजरिवाल का आगी क्या होगा, कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा क्या संजय सिंगी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर ठिकाए केजरिवाल की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेटिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पाटी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुआत करते हैं अरविंद केज़िवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान-संमान को जुपने नहीं दिया जियल का जवाब वोट से ये कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्रिक गौपाल राय ने समझा ये अरविंद केजरिवाल को तुमने जेल में डाला है इस बार दिल्ली के लोग इसका हिसाब लेंगे और 25 मई को दिल्ली से लोग सभा में भाजपा की विदाई करेंगे अब आज के बाद चुनाव ही आंदोलन हम बनाएंगे और इस आंदोलन का समापन 25 मई को होगा केजरिवाल की गिरफतारी के एर्दगेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पाーटी दिल्ली के घरघर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफतारी का जवाब देंगे जिस व्यक्ति ने आई आरेस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प लिया ऐसे व्यक्ति को जेल में डाल दिया उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से के जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आधनी पार्टी ने झेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिति में अगर देखे उस विशय पर चुनाव लड़ना जो जनता से कनेक्ट करे अब केजरिवाल की गिरफतारी के बाद उन्होंने अर्विन केजरिवाल को ही सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया आमादी पार्टी के दफ्तर में आप जैसे आते ही देखिए जगे जगे ये पोस्टर लगाए जा रहे हैं और जल्दी ही आप दिल्ली ही नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां आमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखे आज तक भ्यूरो कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एडी के आक्शन को चुनावती दी है लहाजा नजरे अदालती फैसले पर ठीकी है शराब नीदी घोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर एडी दिमान को और सम्विध दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है। दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था। अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है। केजरिवाल के वकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वह एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्या साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसलाना है राउज अवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की है केज़िवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज़िवाल की गिरफतारी को लोग सभाचुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं फार्ती जनता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजय सिंग की रहाई के बाद आम आद्मी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजय शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछताच हुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभारी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके CDR से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था अब तो हम पहले भी हमने कहा था कि अब अगर भारतिय अंता पार्टी के शारफ पर हमारे निताओं को संबन नहीं देगी नोटिस नहीं देगी नहीं पुलाएगी तो हम यह आशर होगा बिल्कुल बेबुनियाद आरोपों में यह जो नोटिस विज़े जा रहे हैं का कोई सिर पैर नहीं है और अब तक आपको भी पता है 200 से जादा रेड हो गई कोट पूछ रहा है तबी संजोची कोई बेन मेली कोट पूछ रहा है कि भाई यह वैडिन्स का है प्रमाल का है सुबुत का है कोई सुबुत नहीं दे पा रहे है कहीं कोई मनिटरल स्टब्लिश cyn lugares कर पा रहे हैं तो हम तो अब भारतिय इंतर पार्टी से कह रहे हैं कि धर आसे तमगर हुनर आजमाएं तो तीर आजमा हम जिगर आजमाएं आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन E.D. की जाँ जारी है पुष्टाज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा है अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई यां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुष्टाज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे नेताव की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सिया लेकिन बीजीपी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर किजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूच्चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भाठवाज दिल्ली आज तक नमस्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोर्ट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अपरेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था पामले की सुनवाई दिले हाई कोर्ट की जस्टेस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉ कि इस वक्त जुट चुके हैं यानि आज आज इस बात क्यों होगी ना सिर्फ केजरिवाल को पूरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णा हाई कोट का क्या आताय करनों कितने बज़े यह फैसला आज सकता है जी अर्पिता यह फैसला जो है धाई बज़े के आस पास जस्टिस स्वान कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केजरेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओडर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओडर राउजवेनी कोट ने दिया था एडी को एडी में इंवेस्टिकेशन करने क उन दोनों को चालेंज किया है उन्होंने इसके सविधानिक वैदता को चालेंज किया है और ये बताया है कि कैसे जो है एडी में दो साल पहले की जो एफायार थी उसके बाव बाद आने के बाद कैसे उनको अरेस्ट किया कैसे ये एक सोची समझी साजित थी कि ठीक जनरल इ कि कोई मानी ट्रेल नहीं साबित कर पाई एडि उसके आला इसी के ऑपोजट में इंसोर्स्मेंट डिरेक्टरे का हाई कोड के सामने यह कहना था कि जो सारी ट्रांजिक्शन हुए है यह हवाला के थू हुई है और यह सब कैश ट्रांजिक्शन से जिसको ढूडने में हमें बह बहुत नियर है, इसे लिए उन्होंने ऐस स्टेज पर इसी पर रिलीव देना चाहे वह flags बाद के लिए चाहे वह अर्येस्ट के लिए क्सी पर रिलीव देना बहुत मुषकिल, बहुत खराब होगा इस केमेंकि हम का केसको जकर करना बहुत आस पास हैं उन्होंने तमाम त इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वाज़ा से ही इडी ने अपने डलीलों में हाइक के सामने यही बोला कि इस टाइम पर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन केजरिवाल एक इंफुएंशल परसन है एक पोस्ट होल्ड करते हैं उनको अगर ऐसा इस टाइम पर कोई आजाए तो वो विटनेस को इंफुएंस कर सकते हैं उन्होंने बहुत सारी चीजे बताई अर्विन केजरिवाल जी ने भी यह पॉंट आउट किया कि कैसे जो है शाराथ चंद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वो एक्टोरिल बॉंस का पच्पन करोड के बीजेवी को देते है तो यह तमाम तरह की चीजें हैं जो काउंटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पहले की बात किये जाए तो स्वन कांता शार्माजी के सामने इस से पहले वैनी से सोदिया की भी बेल थी इस से पहले सतेंदर जैन की भी बेल और संजै सिंग की बेल थी पर उन में से और अज कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो इनके पस आगी का रस्ता जो होगा वह स्वर्म कोड का के सामें जाने का होगा लिक अजेखना होगा कि सुप्रीम कोड के सामने वह क्या चालेंग करते ही क्या बताना भी यह जरूरी है कि अभी तक कर भी तरबू कृष्छरे बाष्फ बेल आप्लिकेशन नहीं फाइल किये, बेल आप्लिकेशन उनोंने फाइल करने के लिए वो नीचली अडालत में जाएंगे, जहां पर MP MLA कोट है, जहां पर उसके सुनवाई होगी, उसके बाद वो हाई कोट आएंगे, उसके बाद सुप्रीम कोट आएंगे, तो यह देखना सुप्रीम कोट में भी करते हैं कि नहीं करते हैं, यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए, तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है, जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोट अपना फैसला किस पक्ष में देता है, जी कि आप नजब बनाय रखे, आगे भी आपसे संजे सिंग सुप्रीम कोर्स से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आए हैं, आम आदमी पार्टी की एक और नेता इस शराबनीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई केस थानों पर बीते दिनों चापे मारी भी हुई ये गहरी साजी सेवारती जनता पाज़ी भाजपा की चाल बाज़ीयों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है घर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं देख रहा है चानून अपना काम करें उनका तुरन फरजी मुकणव में घर्टार करो इस टीपा करो नुटंकी है ड्रामें बाजी है लोग समझ छुके है एक बात पश्च जातुन है अरविंद केज़वाल परश्ट आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग कफित शराब घोटाले के आरोप ने छे महिने बाद जेल से जमानत पर बाहर आए तो भेश्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू होगे शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको यह जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नश्ब में धखिलने का काम अर उनसे पैसे भी लिए गए उनको लोग सबा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरी वाल जेल में हैं और जिनको कहा जाता था मनी लॉंडरिंग के आरोपी और किंग पिन हैं वो बाहर हैं तो यह तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग फिलहाल जमानत पर है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में है मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंद्र जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भष्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जेल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आद्मी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेश्टचार की मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल फड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूँ पर चिनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीधा आपके बैनर पर लगा दो कि वीजेपी के साथ जो पर चिन साथिपार्टिय है वो एडिय इंकम टेक्टोट सीविया हैं जिस हसाथ देश में बांटने का काम किया जा रहा है भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है नफरत की राजिती की जा रही है उसलिए हम सब नेता आपकी लड़ाई के लिए हम सब लोग आए हैं और आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने ब्रस्टाचार के खलाप अपने अभियान में एक मुद्धा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों की लूट का हिसाब हो रहा है तो यह सब एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रश्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता ब्रश्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी को नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपने हैं क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे? हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष टारोप है कि ब्रश्टचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बन किया जा रहा है चुनाओं में सबको समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनायतिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुख्ट करके दबाव बनाके किंद्रिय एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टोरल डेमोक्रिसी को औस्थिर करती रही है गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनिती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्र को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है ये चुनाव 2-3%, 5% और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाव है तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोग सबाद चुनाव के लिए आम आपनी पार्टी ने अपना नया चुनावी कैमपेण लाउंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके केमपेण वाली तस्वीर सामने आई जिसमें दिल्ली के मुख्य मंतरी केजरिवाल को सलागों के पीजे दिखाए गया है इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराव घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद है केजरिवाल का आगे क्या होगा? कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा? क्या संजै सिंगी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है? इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्णय पर टिकाए केजरिवाल की अर्जी पर सुन्वाई फूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है इस लोकसभा के चुनाव से हटाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी जी ने शडियंत्र करके उनको जेल में डाल दिया आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेटिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ उपवास रखा गया वही आज आम आदमी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुवात कर दो अर्विंद के जरिवाल जेल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अभियान कैसे चलेगा दिल्ली का चुनावी अभियान अर्विंद के जरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिनके लिए अर्विंद केजरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद केजरिवाल जी के लिए काम करें अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया आज ताना सास सरकार ने अर्विन केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अर्विन केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्रिक गोपाल राय ने समझाए दिल्ली में विधान सभा से भाजपा की विदाई किये हमने अरविंद केजरिवाल को तुमने जेल में डाला है इस बार्वार दिल्ली के लोग इसका हिसाब लेंगे और पचीस माई को दिल्ली से लोग सभा में भी भाजपा की विदाई करेंगे अब आज के बाद चुनावी आंदोलन हम बनाएंगे और इस आंदोलन का समापन 25 मई को होगा केजरिवाल की गिरफतारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गिरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत्स से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ती ने आयारस की नौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प लिया ऐसे विक्ती को जेल में डाल दिया उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सुप्रा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज दिली नहीं बलकि तमाम देश के उन राज्यों में उन सीटों पर जहां आमादी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरू आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या खलत केजरिवाल ने एडी के आक्शन को चुनावते दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पर ठीकी है शराब नीथी खोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देखर अपनी गिरफतारी और फिर एडी दिमांड को और समविधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुकी है अब दोपहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंदी केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सबको इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के बकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी कि सियम के तदकाल किरफतारी के कोई जरूरत नहीं है वहीं इडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साजश करता है केजरिवाल की दूसरी याचका पर भी फैसला आना है राउज एवेन्यू कोट से केजरिवाल की उसी याचका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की केजरिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी को लोग सभा चुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा कैम्पेन भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं भार्टी जनता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केजरिवाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मा दिन है संजे सिंग की रहाई के बाद आम आदी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजे शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्चता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भादवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्थरकार के मंत्री आतिशी का डर सच साभीत हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल ईडी ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केजरिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछताच हुई और तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभारी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए नकेवल बयान बलके CDR से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था अगर भारतिय अन्ता पार्टी के शारफ पर एडियो सी बियाई हमारे निताओं को सम्मन नहीं देगी नोटिस नहीं देगी नहीं बुलाएगी तो हमें आशर होगा बिल्कुल बेबुनियाद आरोपों में ये जो नोटिस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्प एर नहीं है और अब तक आपको भी पता है धाई सो से जाधा रेड हो गई पूछ रहे हैं तो हम तो अब भारतियाद पार्टी से कह रहे हैं कि धर आसे तमगर हुनार आजमाएं तो तीर आजमा हम जिगर आजमाएं आम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन एडी की जाँ जारी है पूछ ताज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा हैं अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई यां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पूछताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे निताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सिया लेकिन बीजी पी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर किजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भाठवाज दिल्ली आज तक नमस्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाइक कोट अपना नर्णाय सुनाएगा 3 अपरेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था मामले की सुनवाई दिल्ली हाइक कोट की जस्टेस सुन कांता शर्मा के अधिष्टा वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाली की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉंडरिंग की अपरात की वो दोशी ही दिख रहे हैं आम आदमी पार्टी ने घुटाली में हुई आई की एक हिस्से का उपयोग गोगा के विधान समद चुनावों में किया और ये पैसा चुनाव अभियान में खर्च किया गया करनु शार्दा हमाई सथ हमाई सयोगी इस वक्त जुट चुकी है यानि आज आज इस बात क्यों होगी ना सिर्फ केज्रिवाल को पूरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णाय हाई कोट का क्या आता है करनू कितने बज़े ये फैसला आज सकता है जी अर्पिता ये फैसला जो है धाई बजे के आसपास जस्टिस वन कांता शर्मा देली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केज्रेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओडर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओडर राउजर वेन कोट ने दिया था E.D. को E.D. में इंवेस्टिकेशन करने के लिए उन दोनों को चालेंज किया है उन्होंने इसके सविधानिक वैदता को चालेंज किया है और ये बताया है कि कैसे जो है E.D. ने दो साल पहले की जो F.I.R. थी उसके बाव बाद आने के बाद कैसे उनको अ करने का जो परपस है उससे कुछ पूफ नहीं हो रहा है क्योंकि उन्होंने फिर से यही दलील दी कि कोई मानी ट्रेल नहीं साबित कर पाया एडी उसके आला इसी के ऑपोसिट में इंसोर्स्में डारेक्टरी का सुप्री हाई को के सामने यह कहना था कि जो सारी जिसको ढूणने में हमें बहुत समस्या आ रही है पर उन्होंने यह का कि हम कई सॉल्फ करने के बहुत आसपास है उन्होंने तमाम तरह की चीजे बताई कि उन्होंने गुवा के लीडर को भी समन किया था और उनसे भी स्टेट्मेंट निकल वाई हैं कल हमने देखा दुर्गेश पाथक जो कि गोवा एलेक्शन के कन्वीन अरते उनसे भी पूस्ताच की गई तो कही ना कहीं जो है इस्टाइबलिश करने में सिरफ एस्टाइबलिश करने में इसलिए आ रहे हैं क्योंकि यह सारी ट्रांजक्शन कैश में की गई है इसका कोई ल अर्विन के जिवाल जी ने भी यह पॉंट आउट किया कि कैसे जो है शारत चंद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वह एलेक्शोरिल बॉंस को पच्पन करोड के बीजेवी को देते हैं तो यह तमाम तरह की चीजे हैं जो काउंटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पह अई संजमें की भी पैल थी पर उनमें से किसी को भी माःन से रीलिव नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रहे है कि हाई कोड सेचजेवी वाल जी को को कोई gonna रिलीव मिले इस टाइम पर और हाँ अब उनके पास को हाँ और आज कोी रिलीव नहीं अई मिलता तो उनके आ पिछली अदालत में जाएंगे जो कि राव जेवन्यू कोट है जहां पर MP MLA कोट है जहां से जहां पर इसकी सुनवाई होगी उसके बाद वो हाई कोट आएंगे उसके बाद सुप्रीम कोट आएंगे तो यह देखना एहम होगा कि क्या उनके जो लॉयर है अभिशेक मानु से कि वह उनको यह एडवाइस देते हैं कि वह सुप्रीम कोट आएं और इस अरेस्ट और इस रिमांड ओर्डर की सविधानिक वैदिता को जो जो चालेंज करना जो उन्होंने हाई कोट में किया क्या वह सुप्रीम कोट में भी करते हैं कि नहीं करते यह बहुत एहम बात होग कि वह सुप्रीम कोट से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आए हैं आम आदमी पार्टी की एक और नेता इस शराबनीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई के स्थानों पर बीते दिनों छापे मारी भी होई यह गहरी साजी सेवारती जन्ता पाज़ी भाजपा की चाल बाज़ियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है घर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करें आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग कफित शराब घोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भेश्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको यह जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नश्ब में धखिलने का काम अर उनसे पैसे भी लिए गए उनको लोकसवा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरी वाल जेल में हैं और जिनको कहा जाता था मनी लॉंडरिंग के आरोपी और किंग पिन है वो बाहर हैं तो यह तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग फिलहाल जमानत पर है दिल्ली के मुखी मंतरी अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में हैं मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंदर जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जेल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आद्मी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेश्टचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल फड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूं चिनोती देता हूं कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी है वो एडी इंकम टेक्श और सीविया है विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने भेश्टचार के खलाफ अपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है तो यसे सब एक हो ग은 हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता धश्टचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी इसको नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपनी क्या समझते हैं ये, इसको भी अंदर कर दो, इसको भी अंदर कर दो जो हस्पतार बनाता उसको अंदर कर दो, जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो Congress Party के खाते फ्रीज कर दो, किसी के नेता फ्रीज कर दो, ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं, हम वो पत्ते नहीं हैं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो, अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष टारोप है कि ब्रश्टचार का मुद्दा जुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बन किया जा रहा है चुनों में सबको समान अउसर नहीं है और कई मुकदम हैं एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुम किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुक्ष करके दबाव बनाके किंद्रिय एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोक्रिसी को और स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बोता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन आपके खिराब भी कारवाई थे रहे हैं गष्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगे मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्रों को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव तो दो तीन परसेंट पांच परसेंट और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाव है रश्टाचार के खिलाफ कारवाई हो या राजनिती समय के साथ अभी और यह गती पकलेगी साफ है कि अपकी बार भीता है रश्टाचार पर तक्राइब तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोगसभा चुनाव के लिए आम आपनी पार्टी ने अपना नया चुनावी कैमपेण लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैमपेण वाली तस्वीर सामने आई जिसमें दिल शराब घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद हैं केजरिवाल का आगी क्या होगा कितने दिनों तक सलाखों में रहना होगा क्या संजय सिंकी तरग केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर टिकाए। केजरिवाल की अरजी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है। मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा। मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के लिए बहुत अहम है। में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है। देख रहा है। लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया। उनको लगा कि अरविंद केजरिवाल देश का परधान मंत्री होसता है तो इसी नाते उनों ने उसको अंदर किया। बीटे दिन केजरिवाल की गरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया। वहीं आज आम आदमी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभियान की शुरुआत कर दो अरविंद केजरिवाल जेल चले गए तो दिल्ली का चुनावी अभियान कैसे चलेगा। दिल्ली का चुनावी अवियान अर्विंद के जरिवाल से जो लोग महबत करते हैं जिन के लिए अर्विंद के जरिवाल ने काम किया है अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि वो अर्विंद के जरिवाल जी के लिए काम करें अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के कभी मान सम्मान को कभी जुपने नहीं दिया आज तानासास सरकार ने अर्विंद केजरिवाल को उठा के तिहार में बेजा है अब हम दिल्ली वालों के जिम्मेदारी है कि हम अरविन केजरिवाल के मान सम्मान को और उनके काम को पीछे नहीं हटने देंगे पोस्टर में केजरिवाल को सलाखू के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय ने समझाए समापन 25 मई को होगा केजरिवाल की गिरफतरी के इर्द गेर्द चुनावी अभ्यान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पॉस्त्री दिल्ली के घर घर .. एक ताला साह ने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को आपके भाई को एक लोगपरिय मुख्यमंत्री को जो तीन бार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डृण दिया, जिस विक्ती ने आईरिस की मौकरी को लात मार के देश सेवा का संकल्प लिया, ऐसे व्यक्ति को जेल में डाल दिया, उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है, इसलिए नारा दिया है, जेल का जवाब वोट से. दिली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है, वो इनके ब्रष्टाचार का जवाब वोट पर चोट देगे देगी और आम आदनी पार्टी का दिली से सूपरा साफ करेगी. आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैम्पेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो ज पर चुनाव लड़ रही है आप ये पोस्टर देखेंगे आज तक भ्यूरो क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत EDK आक्षिन पर क्या होगा अदालत का फैसला अर्विंद केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल की गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने EDK आक्षिन को चुनावते दी है लिहाँसा नजरे अदालती फैसले पर ठीकी है शराब नीथी घोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देखर अपनी गिरफतारी और फिर ED दिमांड को और समविधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुकी है अब दोपहे 5 पजे आने वाले फैसले का इntजार है दिल्ली के मुक्यमंतری अर्विंद तेजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ली हाई कोट में फैसले की घड़ी आ गई है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के वकील अभिशेक मनुष सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई जरुवत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्या साजश करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसलान है राउज एवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की है केजिवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केजिवाल की गिरफतारी को लोग सभाचुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेण भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं फार्ती जनता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज़िबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजय सिंग की रहाई के बाद आम आद्मी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजय शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूचता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाओ के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभारी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाओ परचार में खर्च हुआ इडी का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए न केवल बयान बलके CDR से भी इसके पुष्री होती है इडी का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था पार रहे हैं कहीं कोई मनीट्रल स्टाबलिश नहीं कर पार रहे हैं तो हम तो भारतिय गोवा में आद्मी पार्टी हमलावर है लेकिन एडी की जाच जारी है पुष्टाज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा हैं अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई यां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पुष्टाज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पाठी के दूसरे निताव की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सिया लेकिन बीजी पी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती है दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पाठी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर केजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भाठवाज दिल्ली आज तक नमस्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोर्ट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अप्रेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था पामले की सुनवाई दिले हाई कोर्ट की जस्टेस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉ कि इस वक्त जुट चुके हैं यानि आज आज इस बात क्यों होगी ना सिर्फ केजरिवाल को पूरी आम आदमी पार्टी को कि निर्णा हाई कोट का क्या आताय करनों कितने बज़े यह यह फैसला आत वकता है जी अर्पिता यह फैसला जो है धाई बजे के आस पास जस्टि हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केजरेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओडर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओडर राउजवेनी कोट ने दिया था एडी को एडी में इन्वेस्टिकेशन करने के लिए उन दोनों को चाल सोची समझी साजेट थी कि ठीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्टी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाए उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के बाद एक सारे नेताओं को अंदर करने का जो परपस है उससे कुछ प्रूफ नहीं हो रहा है क्योंकि उन्होंने फ कि या की सतरुख अप्रूफ जिसको ढूड़ने में हमें बहुत समस्यां आ रही है और उन्होंने ये का हम के बहुत नियर हैं इसलिए उन्होंने का कि इस स्टेज पर इसी बी तरह कर रिलीव देना चाहिए वो रिमांट के लिए चाहिए बीर की तरह कर देना बहुत मुश तो कही ना कही जो है इस टाइब चेंट करने में इसलिए आ रहे हैं क्योंकि यह सारी ट्रांजिक्शन के गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही इडी अपने अपने डलीलों में है कि इस टाइम पर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि आर्वन केजरे वाले परसन है एक पोस्ट होल्ड करते हैं उनको अगर ऐसा इस टाइम पर कोई रिलीस दी आ जाए तो वह विटनेस को इंफुएंस कर सकते हैं उन्होंने बहुत सारी चीजे बताई अर्विन केजरिवाल जी ने भी यह पॉंट आउट किया कि कैसे जो है शाराट चंद्रे रेड जी के सामने इससे पहले बनी से सोधिया की भी बेल थी इससे पहले सतेंदर जैन की भी बेल थी और संजे सिंग की भी बेल थी पर उन में से किसी को भी वहां से रिलीफ नहीं मिला था तो बहुत कम चांस लग रहे है कि हाई कूट से शायद केजरिवाल जी को को रिलीफ मिल कि अभी तक अर्विन के जिवालेज में प्रॉपर बेल अप्लिकेशन नहीं फाइल किया बेल अप्लिकेशन उने फाइल करने के लिए वो नीचली अडालत में जाएंगे जो कि राउजेवन्यू कोड है जहां पर MP MLA कोड है जहां से जहां पर इसकी सुनवाई होगी उसके ब सालेंज करना जो उन्होंने हाई कोड में किया क्या वो सुप्रीम कोड में भी करते हैं कि नहीं करते यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोड अपना फैसला किस पक्ष में देता है चीक इसमें आपके राज्य सबास्तांसद संजे सिंग सुप्रीम कोर्स से जमानत मिलने पर छे मेने बाद बाहर आये हैं आम आदमी पार्टी की एक और नेता इस शराबनीती से संबंदित केस में एडी की रडार पर इसमें कई के स्थानों पर बीते दिनों चापे मारी भी होई यह गहरी साजी से बारती जन्ता पाजी भाजपा की चाल बाजीयों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है घर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना खाम करेंगा एजरिवाल जो अच्छी सिक्षा दे रहे हैं बिजली दे रहे हैं पानी दे रहे हैं बस की फ्री यात्रा दे रहे हैं भुजूर्गों को तीर्थ यात्रा करा रहे हैं उनका तुरंट फरजी मुकद में घरिपतार करो इस दीपा करो आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंग कफित शराब भोटाले के आरोप ने छे महीने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भेष्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू हो गए शराब भोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाशा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको यह जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नश्ब में धखिलने का काम अर उनसे पैसे भी लिए गए उनको लोकसवा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरी वाल जेल में हैं और जिनको कहा जाता था मनी लॉंडरिंग के आरोपी और किंग पिन है वो बाहर हैं तो यह तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही है और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब ईडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग फिलहाल जमानत पर हैं दिल्ली के मुखी मंतरी अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में हैं मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में हैं मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंदर जैन भी जेल में हैं बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जेल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए है कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आद्मी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेश्टचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल फड़े किये भाई को भाई से लडाया जारा है नफरत की राजिती की जारी है उसलिए हम सब नेता आपकी लडाई के लिए हम सब लोग आए हैं और आपकी लडाई लड़ रहे हैं विपक्ष की एक जुटता को भी बीजेपी ने ब्रस्टाचार के खलाफ आपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है तेज सभी एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रश्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता ब्रश्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टी को नरेंद्र मोदी EDCBI इन इंस्टिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं अपने हैं कि अधर समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो इसको भी अंदर कर दो जो हस्पतार बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंगरिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष टारोप है कि भष्टाचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बंद किया जा रहा है चुनों में सबको समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनातिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुक्त करके दबाव बनाके किंद्रिय एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ऑपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टरल डेमोक्रिसी को औ स्थिर करती रही है जो गड़ा खोलता है वो अंतोगता गड़े में गरता है जो दूसरों के लिए काटे बोता है एक दन एक ना एक दिन उसको अपने आपको उन काटों पर चलना पड़ता है अगर इंस्ट्यूशन का दुर्पयोग होगा तो कल यहीं इंस्ट्यूशन के खिराब भी कारवाई थे रहे हैं गष्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोक तंत्र को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लडना और जीतना बहुत जरूरी है यह चुनाव दो पी परसंट पाँच परसंट और बागी हिंदुस्तान के बीश friendly चुनाओ है तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोग सबाद चुनाव के लिए आम आपनी पार्टी ने अपना नया चुनावी कैमपेइन लॉंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके कैमपेइन वाली तस्वीर सामने इस तस्वीर की नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से केजरिवाल को भी कोट से रहत मिल सकती है इन सवालों का जवाब कल दिल्ली हाई कोट के निर्ने पर टिकार केजरिवाल की अरजी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को कोट अपना निर्ने सुनाएगा मतलब कल का दिन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी के आज भरे चुनाव में ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक प्रमुख विपक्षी दल के सिटिंग चीफ मिनिस्टर को चुनाव से हटाने के लिए शडियंत्र करके जेल में डाला गया है केजरिवाल की गिरफतारी और जेल को आम आदमी पार्टी राजनेटिक शडियंत्र करार दे रही है केजरिवाल के विधायक मोहिंदर गोयल ने दिल्ली विधान सभा में बीजे पीपर गंभीर आरूप लगा दावा यही किया कि केजरिवाल को देश अगले प्रधान मंत्री के तौर पर देख रहा है लहाजा साजिश के तहट केजरिवाल को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बीटे दिन केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ उपवास रखा गया वहीं आज आम आदमी पार्टी ने इन तस्वीरों के साथ चुनावी अभ्यान की शुरुआत कर दो पोस्टर में केजरिवाल को सलाखों के पीछे दिखाए गया है जिस पर लिखा है जेल का जवाब वोट से यह कैसे होगा इसका मतलब क्या है मंत्री गोपाल राय नहीं समझाए केजरिवाल की गरफतारी के इर्द गेर्द चुनावी अभियान को बुना गया इसी पोस्टर के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली के घर घर दस तक देगी दावा यही है कि दिल्ली के वोटर ही केजरिवाल की गरफतारी का जवाब देंगे एक ताना साहने उनको जेल में डाल दिया आपके बेटे को, आपके भाई को एक लोखप्रिय मुख्यमंत्री को जो तीन बार से आपने चुना प्रचंद बहुमत से चुना उसको जेल में डाल दिया जिस विक्ति ने AIRS की मौकरी को लाथ मार के देश सेवा का संकल्प लिया ऐसे व्यक्ति को जेल में डाल दिया उसका एक एक हिसाब लोगतंत्र में अपने वोट की ताकत से आपको लेना है इसलिए नारा दिया है जेल का जवाब वोट से दिल्ली की जनता इनके वोट पर चोट देने वाली है वो इनके ब्रश्टाचार का जवाब वोट पर चोट दे के देगी और आम आदनी पार्टी का दिल्ली से सूपरा साफ करेगी आम आदनी पार्टी ने जेल में बंद केजरिवाल को प्रतीक के रूप में ही अब अपनी ताकत बना ली है और अब कहां उसे वस्तुत स्थिती में अगर देखें तो सामान्य तोर पर कैंपेइन के लिए किसी विशय को धूंड़ना उस विशय पर चुनाव लड़ना जो जनता से कनेक्ट करे अब केजरिवाल की गिरफतारी के बाद उन्होंने अर्विन केजरिवाल को ही क्या हाई कोट से केजरिवाल को मिलेगी राहत अर्विन केजरिवाल की याचिका पर फैसले का दिन आ गया है आज साफ हो जाएगा कि उन्हें राहत मिलेगी या नहीं कोट बताएगा कि केजरिवाल के गिरफतारी सही है या हलत केजरिवाल ने एड़िवाल के आक्शन को चुनाते दी है लिहाजा नजरे अदालती फैसले पर ठीकी है शराब नीथी घोटाले में गिरफतार केजरिवाल ने याचिका देकर अपनी गिरफतारी और फिर एड़ि दिमांड को और समविधानिक बताया था उस याचिका पर सुनवाई पहले ही पूरी हो चुकी है अब दो पहे ढ़ाई बजे आने वाले फैसले का इंतजार है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंध केजरिवाल की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याचिकाबर दिल्ले हाई कोट में फैसले के घड़ी आ गए है दिल्ली हाई कोट ने तीन अपरेल को इस मामले में सुनवाई पूरी की और फैसला रिजर्व रख लिया था अब सब को इंतजार है कि दिल्ली हाई कोट क्या फैसला सुनाता है केजरिवाल के वकील अभिशेक मनुस सिंधी ने हाई कोट में सुनवाई के दौरान दलील दी थी किसीम के तदकाल किरफतारी के कोई जरुवत नहीं है वहीं एडी ने सुनवाई के दौरान कहा था कि केजरिवाल ही शराब घोटाले के मुख्ये साज़श करता है केजरिवाल की दूसरी याचिका पर भी फैसलान है राउज एवेन्यो कोट से केजरिवाल की उसी याचिका पर फैसला आएगा जिसके जरीए उन्होंने अपने वकील से मिलने के लिए अतरिक समय की मांग की है केज़िवाल ने मांग की है कि एक हपते में वकीलों से पांच बार मिलने दिया जाए अभी तक सिर्फ दो बार ही मुलाकात हो रही है आम आदी पार्टी ने अर्विंद केज़िवाल की गिरफतारी को लोग सभाचुनाओं का मुद्दा बनाते हुए एक बड़ा केंपेण भी लॉंच कर दिया है आम आदी पार्टी कह रही है कि जेल का जवाब वोट से देंगे तो वहीं फार्ती जनता पार्टी कह रही है कि बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए शराब नीती मामले में 21 मार्ज को केज्जिबाल गिरफतार होए थे उनकी गिरफतारी का आज 20 मादेन है संजय सिंग की रहाई के बाद आम आद्मी पार्टी को अब हाई कोट से बड़ी उम्मीद है संजय शर्मा के साथ पंका जैन दिल्ली आच्छता चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे तो क्या दिल्ली स्तरकार के मंतरी आतिशी का डर सच साबित हो रहा है दिल्ली के शराब घुटाले में कल E.D. ने आप विधायक दुर्गेश पाठक और केज्रिवाल के नीजी सचिव कुमार वेभव पर शिकंजा कस्त दिया कल शाम दुर्गेश पाठक से करीब चार घंटे तक पूछता चुई होर तलब है कि गोवा चुनाव के वक्त दुर्गेश पाठक आपके गोवा प्रभरी थे और आरोप है कि दिल्ली शराब घुटाले का पैसा गोवा में आम आदमी पाठी के चुनाव परचार में खर्च हुआ ED का कहना है कि हवाला के जरिये 45 करोर रुपए गोवा ट्रंसफर किये गए नकेवल बयान बलके CDR से भी इसके पुष्री होती है ED का दावा है कि उसने मनी ट्रेल की भी जाच की है गोवा में चार रास्तों से पैसा भेजा गया आरोपो की पुष्री गोवा में आम आद्मी पार्टी के एक उमिद्वार ने भी की है इस व्यक्ति को नगत भुक्तान भी किया गया था अगर भारतिय अन्ता पार्टी के शारफ पर ED OCBI हमारे निताओं को सम्मन नहीं देगी नोटिस नहीं देगी नहीं बुलाएगी तो हमें आशर होगा बिल्कुल बेबुनियाद आरोपों में ये जो नोटिस विज़े जा रहे हैं कोई सिर्प एर नहीं है और अब तक आपको भी पता है 200 से जादा रेड हो गई हम आदमी पार्टी हमलावर है लेकिन ED की जाँच जारी है पुछ ताज के बाद दुर्गेश पाठक ने कहा है कि जब तक जिन्दा हैं अपने लोगों के लिए काम करते रहेंगे ये लड़ाई बहुत लंबी है इस तरह की कठिनाई यां आती जाती रहेंगी लेकिन मैं आप लोगों के काम नहीं रुकने दूँगा शराब घुटाले में पूश्ताज पर दुर्गेश पाठक की भी वही लाइन है जो आम आद्मी पार्टी के दूसरे नेताओ की यानि दिल्ली की जनता की सेवा करने से रोक रही है जाँच एजन्सिया लेकिन बीजी पी का कहना कुछ और है दूर्गेश पाठक का नाम किस ने लिया था? आतीशी ने शायद तो जाच अभी चल रही है देखे कहां का जाती दिल्ली शराब घुटाले में आम आद्मी पार्टी की अग्रिम पंक्ती का नित्रितु या तो जेल में है या बेल पर किजरिवाल और मनीश सिसोधिया जेल में है जबकि संजे सिंग को पिछले हफ़ते बेल मिली है तो क्या अब आप नेताओं से पूछ चाच की दूसरे कुछ शुरू हो चुकी है अमीद भादवाज दिल्ली आज तक नमस्कार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मेहूर पितार दिल्ली आपकारी घुटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल की याजिका पर आज दिल्ली हाई कोर्ट अपना नर्णाय सुनाएगा तीन अप्रेल को अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना नर्णाय सुरक्षित रख लिया था पामले की सुनवाई दिले हाई कोर्ट की जस्टेस स्वन कांता शर्मा के दिख्षता वाली बेंच ने की एडी ने याचिका के जवाब में कहा था कि अर्विन केजरिवाल आपकारी नीती घुटाले की मुख्य सरगना है उनके पास ऐसे सबूत हैं जिसके आधार पर मनी लॉ कि इस वक्त जुट चुके हैं यानि आज आज इस बात क्यों होगी ना सिर्फ केजरिवाल को पूरी आम आदमे पार्टी को कि निर्णा हाई कोट का क्या आताय करनों कितने बज़े यह फैसला आज सकता है जी अर्पिता यह फैसला जो है धाई बज़े के आस पास जस्टिस स्वान कांता शर्मा डेली हाई कोट की जज है वो देंगी बेसिकली इस याचिका में अर्विन केजरेवाल ने अपना अरेस्ट और अपना रिमांड ओडर जो सबसे पहले उनको रिमांड ओडर राउजवेनी कोट ने दिया था एडी को एडी में इंवेस्टिकेशन करने क कि अवील उन्हों को चालेंच किया है उन्होंने יसके सविधहने क वैदता को चालेंज किया है और यह बताया है कैसे जो है E.D. ने दो साल पहले की जो F.I.R. थी, उसके बाद आने के बाद कैसे उनको अरेस्ट किया, कैसे ये एक सोची समझी साजेट थी, कि ठीक जनरल इलेक्शन से पहले आम आपनी पार्टी को पूरी तरह से खतम कर दिया जाए, उन्होंने अलिगेशन लगाया कि एक के बा इन्सोर्स्में डिरेक्टरी का स्वेशन आपनी ये कहना था कि जो सारी ट्रांजेक्शन हुए है, ये हवाला कि थू हुए है, और ये सब कैश ट्रांजेक्शन है, जिसको ढूणने में हमें बहुत समस्या आ रही है, पर उन्होंने ये काहा कि हम करकी लिसको ढूगा किसी बैटकर देना चाहें वहां रिमांच के लिए चाहें वह अरेस्ट के लिए किसी बैटकर डही देना बहुत मुषक खराब होगा क्योंकि हम क्यूब करनने के बहुत आस पास है उन्होंने तमाम तरह की चीज़े बताए कि उन्होंने गोवा के लीडर्स को भी समन किया था और उनसे भी स्टेटमेंट निकल वाई है कल हमने देखा दुरगेश पाथक जो कि गोवा एलेक्शन के कन्वीनर थे उनसे भी पूस्ताच की गई तो कहीं न कहीं जो है इसलिए आ रहे है क्योंकि यह सारी ट्रांजक्शन स्कैश में की गई है इसका कोई लिखत ब्यूरा है नहीं इसकी वज़ा से ही इडी ने अपने अपने दलीलों में हाई-कोग के सामने यही बोला कि इस टाइम पर ऐसा कुछ करते हैं क्योंकि अर्वन क जिवाल जी ने भी यही पॉंट आउट किया कि कैसे जो है शराच चंद्रेडी को बेल मिलती है कैसे वह एलेक्टोरिल बॉंट करोड के बीजेपी को देते हैं तो यह तमाम तरह की चीज़े हैं जो काउंटर और रिस्पॉंस में आई सामने पर अगर पहले की बात किया जा जानस लगए है कि ह्या कर चुज्रिवाल जी को को इस थाइम पर हाँ, अगर आज कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो इनके पश आगी का रस्ता को यह नहीं सामने नहीं एपके सूप्रिंग कर चाने का हो गागा यह देखना होगा कि सुम चाहर्णि कि क्लए जहांट एज appreciate कि अभी तक अर्विन के जिवालेज में प्रॉपर बेल अप्लिकेशन नहीं फाइल किया बेल अप्लिकेशन में फाइल करने के लिए वो नीचली अडालत में जाएंगे जाएंगे जो कि राउजवन्यू कोड है जहां पर MP MLA कोड है जहां से वजहां पर इसकी सुनवाई जो जो चालेंज करना जो उन्होंने हाई कोड में किया क्या हो सुप्रीम कोड में भी करते हैं कि नहीं करते यह बहुत एहम बात होगी देखने के लिए तो अभी कुछ घंटों का समय ही बाकी है जब हमें पता चल जाएगा कि हाई कोड अपना फैसला किस पक्ष में देता ह ची कि आप नजब बनाए रखे आगे बे आपसे अपडेट लेंगे में दोखी दूसरी तरफ दिली शराब नीती गोटाले केस में न सिर्फ मोख्य मंत्री बलके आम आदमी पार्टी के वरिश नेता और डेप्टिस यह मनीश सौधिया और स्वास मंत्री रह सतेंद जैन ज यह गहरी साज ही सेवारती जन्ता पाजी है भाजपा की चाल बाजियों को राजनीती को हम लोग खुब समझते भी हैं और उनसे तो मुकाबला भी हमने किया है गिर गए हैं और अब इनके पास बचने का या बेदुनाही का कोई भी चारा नहीं दिख रहा है कानून अपना काम करेंगा पानी दे रहे है बस किफरी यात्तरा दे रहे है भुजूर्गों को त्री थी यात्तरा करार है उनका तुरन फर्जी मुगद में विट दार करो इसतीपा करो प्टनकी है ड्रामय बाजी है लोग समझ चुके हैं एक बात पश्ट है अरविंद केजवाल परश्ट है आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग कफित शराब घोटाले के आरोप ने छे महिने बाद जेल से जमानत पर बहार आए तो भेश्टाचार का मुद्दा और एडी की कारवाई पर नई बहस शुरू होगे शराब घोटाले में पैसे का लिन दिन भी हुआ है तो उस गोटाले में जो अरूपी है वो इस तरह की भाषा बोलते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा त्याक किया देश के लिए इनको यह जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के जिवाओं को नश्ब में धखिलने का काम अर उनसे पैसे भी लिए गए उनको लोग सबा का टिकट भी दिया गया और आज अर्विंद केजरी वाल जेल में हैं और जिनको कहा जाता था मनी लॉंडरिंग के आरोपी और किंग पिन हैं वो बाहर हैं तो यह तो सीधा सीधा जो है कानून की धज्जिया उड़ाई जा रही और अगर शराब घोटाला हुआ है तो वो जब एडी ने जाच शुरू की तब से असली घोटाला शुरू है ब्रश्टाचार के खलाफ जाच एजिन्सियों की कारवाई में आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता जेल में हैं और कई के खलाफ कड़ी कारवाई हुई है संजय सिंग फिलहाल जमानत पर है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल खुद इन दिनों तथा कथित शराब घोटाले की जाच के चलते तिहार जेल में है मनी सिसोधिया भी इसी मामले में लगभग एक साल से जेल में हैं मनी लॉंडरिंग के मामले में सतेंदर जैन भी जेल में है बीजेपी आम आदमी पार्टी के नेताओं की गिरफतारी को भेश्टाचार के खलाफ चांच एजेंसियों की नियमित कारवाई बता रही है और चुनाव में ये बड़ा मुद्दा है बीजेपी की इस समय इनके पास कोई जवाब नहीं है ये बार-बार आरोप लगाते थे भाजपाफ जेल दे रही है भाजपाफ बेल नहीं लेने दे रही है तो संजे सिंग तो बेल पे आ गए हैं कानून अपना काम कर रहा है विपक्ष आम आभी पार्टी के नेता केजरी वाल की गिरपतारी के विरोध में दिल्ली में एक जुट हुआ और व्रेश्टचार के मुद्दे पर ही सरकार की मन्चर पर सवाल फड़े किये अगर आपने हिम्मत है तो बीजेपी को मैं कहता हूँ चिनोती देता हूँ कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो आप सीरा आपके बैनर पर लगा दो कि वीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं वो एडी इंकम टेक्ट और सीविया है जिस हसाथ के देश में बांटने का काम किया जा रहा है भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है नफरत की राजिती की जारी है उसलिए हम सब नेता आपकी लड़ाई के लिए हम सब लोग आए हैं और आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं विपक्ष की एक जुटा को भी बीजेपी ने ब्रस्टाचार के खिलाफ आपने अभियान में एक मुद्दा बना लिया इन परिवारवादी ब्रस्टाचारियों के लूट का हिसाब हो रहा है ते सभी एक हो गए है मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आम आदनी पार्टी के बड़े नेता ब्रस्टाचार के आरोप में मुश्किल में दिख रहे हैं तो इसको लेकर राजनीती खल्चल दिल्ली से लेकर पंजाब तक है सब पार्टीज को नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन इंस्टिटिशन को कैप्चर करके financially monopoly बना रहे हैं क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंगर्स पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहे दरसल विपक्ष टारोप है कि ब्रश्टचार का मुद्दा चुनावी राजनीती के हिसाब से तयार किया गया है और मुख्य विपक्षी नेताओं को इसमें निशाना बनाया जा रहा है विपक्षी नेताओं को जेल में बन किया जा रहा है चुनाओं में सबको समान अउसर नहीं है और कई मुकदम है एक के उपर एक छोटी छोटी और हमारे पार्टी के तो हमारे पार्टी के उपर इतना बड़ा जुल्म किया पुरे देश में लगातार और संबेधानिक तरीके से औरनायतिक तरीके से बिधाय को सांसरों की खरीद फरुख्ट करके दबाव बनाके किंद्रिय एजिसियों का दुर्पयोग करके भारते इंता पार्टी ओपरेशनल लोटस के नाम पे लगातार इलेक्टोरल डेमोक्रिसी को औस्थिर करती रही है गश्टाचार का मुद्दा धीरे धीरे चुनावी राजनीती में और तेज होता जा रहा है यहां तक कि विपक्ष के चुनावी प्रचार में भी इसे एक मुद्दे की तरह फूब जगें मिल रही है बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि यह नॉर्मल चुनाव नहीं है यह लोकतंत्र को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाव है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है ये चुनाव 2-3%, 5% और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाव है तो एक तरफ केजरिवाल को लेकर फैसला आना है दूसरे तरफ लोग सबाद चुनाव के लिए आम आपनी पार्टी ने अपना नया चुनावी कैमपेण लाउंच कर दिया और इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से आपके केमपेण वाली तस्वीर सामने आई जिसमें दिल्ली के मुख्य मंतरी केजरिवाल को सलागों के पीजे दिखाए गया है इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से शराव घोटाले के आरोप में दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल तिहार जेल में कैद है के जिवाल का आगी क्या होगा